CBSE worldz में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम class 6 science का चैप्टर 8 जिसका नाम है Light Shadows and Reflections वो डिस्कस करेंगे। पुरानी वाली NCERT बुक में ये चैप्टर 11 है, सिर्फ नंबरिंग चेंज हुई है, बाकी सारी चीज़ें वही है। और भी चैप्टर्स की वीडियो देखनी है तो वीडियो के नीचे आप देखोगे टाइटल के नीचे मोर लिखा होगा, वहां आपको क्लिक करना है तो आपका डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ भी देखो मोर लिखा है, उस पर क्लिक करोगे तो नीचे देखोगे class 6 science, उसके आगे लिंक दिया, उस पर क्लिक करोगे तो class 6 science की प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगी, जिस चैप्टर की वीडियो देखनी है वहां से देख सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। We see so many object around us. हम अपने आसपास बहुत तरीके के ऑब्जेक्ट देखते हैं, कलरफुल हैं, रंगीन है और डिफरेंट है, यानी हर ऑब्जेक्ट देखोगे अलग अलग तरीके का होगा। जब हम स्कूल जाते हैं तो हम देखते हैं जैसे आपका बसेस हो गया, कार हो गया, साइकिल हो गया, ट्रीज हो गया, एनिमल्स हो गया, और कभी-कभी फूल भी दिख जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या है, अलग-अलग तरीके के ऑब्जेक्ट हैं, अलग-अलग कलर के हैं, अलग-अलग शेप साइज़ के हैं। आप क्या सोचते हो ये सारे जो ऑब्जेक्ट हैं उनको हम कैसे देख पाते हैं? कैसे देख पाते हैं मतलब क्या पूछना क्या चाह रहा है, तो चलिए अभी समझ में आ जाए क्या पूछना चाहता है। Think of some places at night time if it were completely dark. किसी जगह के बारे में सोचो, रात का टाइम है, बिल्कुल अंधेरा है, रोशनी नहीं है। What will you see, आपको क्या दिखेगा? रात का टाइम है, अंधेरा है तो क्या दिखेगा? कुछ नहीं दिखेगा। तो इसका आंसर आप लिख सकते हो नथिंग। यहाँ देखो मैं आपको line by line NCERT explain करूंगा और साथ ही में बीच बीच में जो क्वेश्चन है उसका भी आंसर, टेबल, एक्टिविटी, सारी चीज़ें मैं आपको करूंगा। जो भी डाउट आ सकता है उसकी भी कोशिश करूंगा कि आपको यहीं क्लियर करा दूं। तो अगर डिटेल में आपको अच्छे से पढ़ना है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, हवा हवाई में पढ़ना है तो फिर आपकी मर्जी, चाहे जैसे पढ़ो। अब मान लो आप जाते हो एक बिल्कुल ही अंधेरे वाले कमरे में, यानी एक कमरा बिल्कुल अंधेरा है वहां पर। Are you able to see any object in the room? तो उस कमरे के अंदर कोई भी ऑब्जेक्ट जो रखा है वो देख पाओगे? मान लो उस कमरे के अंदर टेबल, चेयर, बेड, बुक्स रखी है, इस तरह और भी बहुत सारी चीज़ें रखी है, लेकिन उस कमरे में बिल्कुल अंधेरा है, तो क्या कोई भी ऑब्जेक्ट देख पाओगे जो वहाँ रखा है? आप कहोगे नो, नहीं, बिल्कुल नहीं देख पाएंगे। भाई अंधेरे में कैसे देख पाएंगे? लेकिन जब आप लाइट जलाते हो, जैसे आपने मोमबत्ती जला दी या टॉर्च जला दी, तो उस रूम के अंदर जो ऑब्जेक्ट प्रेजेंट है उसको आप देख पाते हो। इजंट it, क्या ऐसा नहीं है? बिल्कुल अंधेरा था, कुछ नहीं दिख रहा था, लाइट जलाई, सब कुछ दिखने लगा। तो यहां से क्या बात समझ में आई? Without light things can not be seen. इतनी बात हम कह सकते हैं, बिना लाइट के चीजों को हम देख नहीं सकते। Light help us to see object, light मदद करती है हमारी चीजों को देखने में। अब जो आपका टॉर्च बल्ब होता है, टॉर्च होती है, टॉर्च के अंदर बल्ब लगा होता है, वो एक ऐसा ऑब्जेक्ट है that gives out light of its own, यानी उसकी अपनी खुद की लाइट होती है। भाई टॉर्च के अंदर से लाइट कहाँ निकल, कैसे निकलती है? उसका जो बल्ब लगा होता है उसके अंदर से निकल रही होती है। यानी हम कह सकते हैं टॉर्च के पास अपनी खुद की लाइट है, वो कहीं से इधर उधर लेके नहीं देता, बल्कि टॉर्च के अंदर जो बल्ब लगा है बल्ब के अंदर से निकल रही होती है। तो टॉर्च बल्ब की बात कर रहे हैं, टॉर्च बल्ब की खुद की अपनी लाइट होती है, वहीं से निकलती है। सन की बात कर ले, ये भी एक तरह का ऑब्जेक्ट है जिसके बारे में हम जानते हैं। भाई सन को तो जानते ही हो ना, नहीं जानते क्या? That give its own light, तो सन की भी अपनी लाइट होती है, सन के अंदर से रोशनी निकल रही होती है। ओन लाइट का मतलब, अपनी लाइट का मतलब उसके अंदर से निकल रही होती है, कहीं इधर उधर से ना ले रहा हो। During the day its light allows to see object, दिन में सूरज की वजह से तो हम चीज़ों को देख पाते हैं, वरना तो अंधेरा हो। अब ये जो ऑब्जेक्ट है जैसे सन हो गया, that gives out और इमिट, इमिट का मतलब क्या होता है? गिव आउट, किसी चीज़ को अंदर से बाहर निकालना। तो चाहे गिव आउट कह लो चाहे इमिट कह लो, बात एक ही है। गिव आउट और emit light of their own are called luminous object.
तो वो ऑब्जेक्ट जिनकी अपनी खुद की लाइट है, उनके अंदर से लाइट निकल रही होती है, जो अपनी लाइट बाहर निकालते हैं, उसको हम क्या कहते हैं? ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट। तो ये याद रखना, जिनकी खुद की अपनी लाइट होती है वो ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट हो गए। What about the object like chair and painting और अ शू? तो चेयर की बात कर ले, कोई पेंटिंग है या जूते की बात कर ले, ये कैसे ऑब्जेक्ट है? क्या इनके पास अपनी लाइट होती है? भाई जूता चमकता है क्या? जूते के अंदर से लाइट निकलती है क्या? या चेयर के अंदर से लाइट निकल रही होती है? नहीं, पेंटिंग के अंदर से लाइट नहीं निकल रही होती। तो ये वो ऑब्जेक्ट हैं जिनकी अपनी खुद की लाइट नहीं होती। इनको क्या कहते हैं उसका भी नाम आपको बता देता हूँ। ऐसे ऑब्जेक्ट जिनकी अपनी खुद की लाइट नहीं होती उसको हम क्या कहते हैं? नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट। ठीक है, ल्यूमिनस हो गए हमारे जो जिनके अंदर से लाइट निकलती है, नॉन ल्यूमिनस मतलब जिनके अंदर से लाइट नहीं निकलती। We see these when light from the luminous object like sun, a torch, an electric light falls on these and then travel towards our eyes. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और बहुत अच्छे से मैं आपको टाइम लेके इसको समझाऊंगा। ये वो ऑब्जेक्ट है, यानी नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट की बात हो रही है। इनको हम कैसे देख पाते हैं? जिनकी लाइट निकल रही होती, चलो वो लाइट चली गई आंख में हमारे, देख लिया हमने। जिनके पास खुद की लाइट नहीं होती उसको हम देख कैसे पाते हैं? तो हम देख कैसे पाते हैं कि लाइट जो है किसी ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट से, यानी वो भी ऑब्जेक्ट जो हमारे चेयर, पेंटिंग या शूज़ को हम कब देख पाते हैं? जिसी कमरे में रखी होगी वहाँ लाइट जल रही हो, रोशनी हो, तभी देख पाते हैं ना। तो जहाँ से रोशनी निकल रही है, किसी ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट से रोशनी निकल रही होगी, जैसे सन हो गया, टॉर्च हो गया, इलेक्ट्रिक लाइट हो गया, वहाँ से लाइट निकल के उस ऑब्जेक्ट पे, जैसे चेयर हो गया, पेंटिंग हो गया, शू हो गया, उस पर फॉल करती है, यानी उस पर गिरती है, लाइट पड़ती है उस पर, देन ट्रेवल टुवर्ड्स आइज, वहाँ से उस पर पड़ने के बाद, उस ऑब्जेक्ट पे टकराने के बाद हमारी आंखों में जाती है। तो आंख में जब जाती है तब उसको हम देख पाते हैं। यानी यहाँ हमको एक बात समझ में आ गई कि किसी भी ऑब्जेक्ट को हमको देखना है, या हम कह सकते हैं कोई भी ऑब्जेक्ट दिखाई हमको तब पड़ेगा जब तीन चीज़ें होंगी। वो क्या चीज़ें हैं मैं आपको यहाँ लिख के बता देता हूँ। तो पहली चीज़ क्या ज़रूरी है? लाइट। लाइट का होना, रोशनी होनी चाहिए। भाई कमरा है, उसके अंदर अंदर अंधेरा है, तो कोई ऑब्जेक्ट रखा होगा नहीं दिखेगा, लाइट जलाओगे दिखने लगेगा। क्या सिर्फ लाइट का जला देने से सब कुछ दिखने लगेगा? नहीं, एक और चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। वो क्या? वो जो लाइट है वो क्या करे? फॉल ऑन ऑब्जेक्ट। जिस ऑब्जेक्ट को देखना है उसके ऊपर वो लाइट पड़नी भी चाहिए। अच्छा, उस पर लाइट पड़ गई तो क्या हमको दिखने लगेगा? नहीं, एक और चीज़ अभी इनको ज़रूरत पड़ेगी। वो क्या? Reach reflected light to our eyes. जो लाइट उस पर गिरी है, किसी ऑब्जेक्ट पर पड़ी है, उससे रिफ्लेक्ट करके, उस पर पड़ के, उससे टकरा के हमारे आंखों में जाए लाइट। ये तीन चीज़ें होंगी तभी वो चीज़ हमको दिखेगी। जहाँ ये तीन चीज़ नहीं होगी वो चीज़ हमको नहीं दिखेगी। अभी मैं एग्जाम्पल लेके आपको बताता हूँ, फिकर not, when I am here don't fear. मैं फिगर बना के आपको पूरा कायदे से समझाता हूँ। तो एक रूम हम बना लेते हैं, ये हमने एक रूम बना लिया। यहाँ पर एक बंदे को खड़ा करा देते हैं, ये एक बंदा बन गया, गंदा है पर है तो बंदा ही। आँख भी बना देते हैं और मुंह बना देते हैं, बहुत खुश है ये, थोड़ा सा बाल भी बना देते हैं।
ठीक है, तो ये हो गया। अब यहाँ पर हमने एक बल्ब लगा दिया, ये बल्ब जल रहा है, ठीक है, यहाँ से रोशनी निकल रही है। अंधेरा था तो कोई भी ऑब्जेक्ट रखा हो कमरे में नहीं दिखेगा, बल्ब आपने जला दिया, जो भी चीज़ रखी होगी दिखने लगेगी। लेकिन अब मेरे को ये बताओ, एक बॉक्स है, ठीक है, यहाँ पर एक बंद बक्सा है, उस बक्से के अंदर एक बॉल रखी हुई, क्या ये जो बॉल इस बॉक्स के अंदर रखी वो आपको दिखेगी? बॉक्स एकदम बंद है, या ऐसे समझ सकते हो कि आपका पेंसिल बॉक्स है और वो रखा है, कमरे में लाइट जल रही है, तो उस पेंसिल बॉक्स के अंदर जो चीज़ रखी हुई है क्या दिखेगी आपको? पेन, इरेजर, जो कुछ भी रखा दिखेगा? बॉक्स बंद है तो नहीं दिखेगा। क्यों नहीं दिख पा रहा है? क्योंकि जो को लाइट तो जल रही है, लेकिन वो लाइट जिस ऑब्जेक्ट को हमको देखना है, जैसे बॉल है ना, तो बॉल पे नहीं पड़ पा रही है, इस डिब्बे तक ही जा रही है, अंदर नहीं आ पा रही है। तो लाइट तो है लेकिन लाइट ऑब्जेक्ट पे फॉल नहीं कर रही है, पड़ नहीं रही है। तो दूसरा पॉइंट आपको समझ में आ जाए कि लाइट के साथ साथ वो जो लाइट है वो ऑब्जेक्ट पे पड़नी भी चाहिए। अच्छा, लाइट अगर ऑब्जेक्ट पे पड़ गई तो क्या दिख जाएगा? तो एक और चीज़ मैं आपको यहाँ समझाता हूँ। जैसे मान लो यहाँ पर एक बॉल हमने रख दी, अब यहाँ सामने एक कोई लकड़ी का या किसी और कार्डबोर्ड वगैरह का कोई पटरा टाइप का हमने लगा दिया सामने, बड़ा सा। अब क्या बॉल दिखेगी? यानी आप बिल्कुल खड़े हो, आपके बिल्कुल सामने एक ठो लकड़ी का बोर्ड हमने रख दिया, अब उस लकड़ी के पीछे बॉल रखी है, वो बॉल आपको दिखेगी? नहीं दिखेगी। क्यों नहीं दिख रही है? भैया लाइट बॉल पे पड़ तो रही है, पहले तो लाइट बॉल पे नहीं पड़ रही तो लाइट पड़ रही है, अब क्यों नहीं देख पा रहे? क्योंकि लाइट बॉल पे पड़ रही है, लेकिन पड़ने के बाद लाइट आकर इस बोर्ड पे टकरा जा रही है, आपकी आंखों तक नहीं पहुंच पा रही है। आपकी आंखों तक जब पहुंचेगी तभी आप देख पाओगे। मान लो यहाँ पर एक बॉल हमने रख दी और इस बोर्ड को चलो हटा देते हैं, या उसी बॉल को हम ले लेते हैं, ये बॉल यहाँ रखी हुई है, बोर्ड हटा दिया हमने, अब बॉल दिख रही। क्यों दिख रही है? क्योंकि लाइट बॉल पे टकराई और टकराने के बाद ये हमारी आंखों तक पहुंच गई। तो तीनों चीज़ जो मैंने आपको बताई थी यहाँ आपको समझ में आ गया कि सिर्फ लाइट का होना ज़रूरी नहीं है, लाइट उस ऑब्जेक्ट पे पड़े और पड़ने के बाद वो लाइट आपकी आंखों तक पहुंच जाए। जब हमने बीच में कोई लकड़ी की चीज़ लगा दी तो ये लाइट यहाँ जाकर सिर्फ यहीं तक जा रही थी, टकराने के बाद यहाँ तक जा रही थी, और लाइट हमारी सीधे चलती है, घूम के तो जाएगी नहीं कि यहाँ गया घूम के आपके आंख में चली गई, सीधा जाती है। इसके बारे में अभी पढ़ोगे तो सीधा अगर जाएगी तो कभी आंख तक नहीं पहुँच पाएगी, इसीलिए हम इसको नहीं देख पाते। तो अब ये पॉइंट आपको समझ में आया होगा कि लाइट की ज़रूरत है और वो लाइट ऑब्जेक्ट पर पड़नी भी चाहिए और फिर वो पढ़ के हमारी आंखों तक जानी भी चाहिए। ये पॉइंट याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। आ, आगे के जो डाउट्स आपके माइंड में आते हैं ना वो सारे यहाँ से क्लियर होंगे। अब स्टार्ट करते हैं topic 11.1, transparent, opaque and translucent objects. इसके बारे में आप पढ़े होगे, वो चैप्टर कौन सा था, सॉर्टिंग मटेरियल्स इनटू ग्रुप्स, शायद यही वाला चैप्टर था, उसके अंदर आपने ये पढ़ा होगा। ठीक है, तो फिर से एक बार याद कर लेते हैं। Recall our grouping object as opaque, transparent और ट्रांसलूसेंट इन चैप्टर 4। तो चैप्टर 4 में जो पढ़ा तो उसको एक बार याद करो। If you can not see through an object at all it is opaque object.
अगर किसी ऑब्जेक्ट के आर पार बिल्कुल भी ना दिखे, कुछ भी ज़रा सा भी ना दिखे, तो वो ऑब्जेक्ट कौन सा होता है? OPAQUE होता है। यानी वो अगर आपकी आंख के सामने है तो उससे पीछे क्या होगा, कुछ ना दिखेगा। If you are able to see clearly through an object, it is allowing light to pass through it and is transparent. अगर किसी ऑब्जेक्ट के आर पार देख पा रहे हो, यानी वो ऑब्जेक्ट आपने सामने लिया, उसके पीछे क्या है वो आप देख पा रहे हो, इसका मतलब क्या होगा? देखो मैंने आपको बताया था ना, वो चीज़ यहाँ काम आएगी कि लाइट उसको पार करते हुए आपकी आंख तक चली आ रही है। ये वाला जो भी हमने एग्जाम्पल देखा था, इसमें मान लो कोई ऑब्जेक्ट ऐसे हमने सामने इसके लगा दिया। अब ये जो ऑब्जेक्ट है वो TRANSPARENT है, तो TRANSPARENT ऑब्जेक्ट के आर पार हम देख पाते हैं। क्यों देख पा रहे हैं? क्योंकि लाइट यहाँ से निकल के इससे पार होते हुए हमारी आंखों तक चली आ रही है। तो जो उस ऑब्जेक्ट के लाइट आर पार पूरी तरह से चली जाए वो आपके TRANSPARENT होंगे, तो इसके आर पार आप ऑब्जेक्ट को देख पा रहे हो। अब ऐसे भी कुछ ऑब्जेक्ट होते हैं जिनके आर पार हम देख तो सकते हैं बट नॉट वेरी क्लियरली, बहुत साफ हम नहीं देख पाते, थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का हमको दिखता है। Such objects are known as translucent. तो ऐसे ऑब्जेक्ट जिनके आर पार हम देख पाते हैं लेकिन साफ नहीं देख पाते, क्लियरली नहीं देख पाते, उन्हें हम ट्रांसलूसेंट कहते हैं। तो साफ क्यों नहीं देख पाते, एक सवाल ये उठ सकता है। तो देखो ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट में ये होता है ना कि लाइट उसको पार करती है लेकिन बहुत थोड़ा, इसीलिए हल्का हल्का दिखता है। पूरी तरह पास कर जाए तो साफ साफ दिखे, बिल्कुल ना पास करे तो कुछ ना दिखे, थोड़ा पास करे तो थोड़ा थोड़ा दिखता है, तो थोड़ा थोड़ा वाला ट्रांसलूसेंट हो गया। अब चलिए एक्टिविटी करते हैं। एक्टिविटी 1, अपने आसपास देखो और कलेक्ट करो, जितने ऑब्जेक्ट आपके हो सके उतने ऑब्जेक्ट आपको कलेक्ट कर लेना है। इरेजर ले लो, प्लास्टिक स्केल ले लो, पेन, पेंसिल, नोटबुक, एक सिंगल शीट ऑफ पेपर ले लो, ट्रेसिंग पेपर। ट्रेसिंग पेपर क्या होता है, जैसे ड्राइंग वगैरह बनाने में काम आता है। कोई भी ड्राइंग है उसके ऊपर उस पेपर को रख दोगे तो वो उस पेपर में झलकता रहेगा, बहुत पतला सा होता है, उसके आर पार दिखता रहता है। और अ पीस ऑफ क्लोथ, कोई कपड़े का टुकड़ा ले सकते हो। तो ये इस तरीके के जो भी ऑब्जेक्ट आपसे मिल जाए वो आपको ले लेना है। Try to look at something far away, दूर की कोई चीज़ देखने की कोशिश करो। कैसे? Through each of these object, in object के आर पार देखने की कोशिश करो, इन ऑब्जेक्ट के थ्रू देखने की कोशिश करो। कहने का क्या मतलब है, जैसे मान लो ये आप खड़े हो, अब आपको एक दूर का ऑब्जेक्ट देखना है। मान लो दूर एक बॉक्स रखा हुआ है, ठीक है, इस बॉक्स को आपको देखना है, लेकिन डायरेक्ट नहीं देखना। वो जो ऑब्जेक्ट आपने लिया था, पेन, पेंसिल, प्लास्टिक स्केल वगैरह वगैरह, इसको आपको अपने सामने करना है। इसे हाथ में, हाँ ऐसे सामने रख लिया आपने। मान लो आपने पेंसिल ले लिया तो पेंसिल ऐसे सामने ले लिया। अब इससे आर पार देखने की कोशिश करो, क्या दिखता है कि नहीं। अभी मैं आपको एक्टिविटी करके दिखाऊंगा, मैंने वीडियो बनाई भी, आगे अटैच कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ आप समझ गए होंगे कि एक दूर ऑब्जेक्ट लेना है और जो ऑब्जेक्ट आपने लिया था उसके थ्रू देखने की कोशिश करना है कि यहाँ से लाइट इसको पार करते हुए आपकी आंख तक जा रही है कि नहीं, ये चेक करना है। उसी हिसाब से हम डिसाइड करेंगे ऑब्जेक्ट TRANSPARENT है, ट्रांसलूसेंट है या OPAQUE है। तो फिगर 11.1 में नीचे आप देख सकते हो, इसी तरह करना है, ऑब्जेक्ट को सामने ले लेना है और कोई दूर का ऑब्जेक्ट उसके थ्रू देखने की कोशिश करना है। Is light from a far object able to travel to your eyes through any of these object? क्या दूर कोई ऑब्जेक्ट जो आपने लिया था उससे लाइट पास होते हुए आपकी आंख तक जा रही है, कोई ऐसा ऑब्जेक्ट है? तो हर ऑब्जेक्ट का आपको चेक करना है। चेक करने के बाद जो भी ऑब्जर्वेशन आपको मिले उसको रिकॉर्ड करना है, जैसे कि टेबल 11.1 में आपको दिया हुआ है।
तो यहाँ से देखने के बाद आपको पता चल जाएगा लाइट पूरी तरह से आ रही है तो TRANSPARENT, बिल्कुल नहीं जा पा रही है यानी बिल्कुल भी उसके पीछे कुछ नहीं दिख रहा है तो OPAQUE हो गया, हल्का हल्का दिख रहा है तो TRANSLUCENT हो गया। We see that a given object और material could be TRANSPARENT, TRANSLUCENT और OPAQUE। तो इन तीनों में से कुछ भी हो सकता है। ये डिपेंड करेगा on whether it allows light to pass through it completely, कि लाइट पूरी तरह से पास हो रही है या पार्शली यानी थोड़ा सा हो रही है थोड़ा सा नहीं, और नॉट एट ऑल या बिल्कुल भी नहीं हो रही है। अब यहाँ जो टेबल है इसको हम देख लेते हैं। तो टेबल 11.1 है। पहले कॉलम में देखोगे ऑब्जेक्ट या मटेरियल का नाम लिखा है, फिर दूसरे कॉलम में view through the object possible, यानी आपको ये बताना है कि उस ऑब्जेक्ट को जो आपने लिया है उसके आर पार हम देख सकते हैं कि नहीं। पूरी तरह से देख सकते हैं तो फुली लिखोगे, पार्शली यानी थोड़ा थोड़ा देख सकते हैं तो पार्शियली, बिल्कुल नहीं देख सकते तो नॉट एट ऑल लिखोगे। अब ये करने के बाद फिर आप बताओ कि ऑब्जेक्ट OPAQUE है, TRANSPARENT है या TRANSLUCENT है। तो पेंसिल की हम बात कर लेते हैं। पेंसिल को आपको अपनी आंख के सामने रखना है और पीछे कोई ऑब्जेक्ट जो आपने पहले से डिसाइड किया है उसको देखने की कोशिश करना है कि वो ऑब्जेक्ट दिख रहा है कि नहीं। कैसे करेंगे चलिए देखते हैं।
तो हमसे एक्टिविटी में क्या कहा था, try to look at something far away. तो दूर की कोई चीज़ आपको देखनी है, जैसे यहाँ पर हम स्विच की बात कर लेते हैं, तो स्विच को हमको देखना है, लेकिन कैसे देखना है, डायरेक्ट नहीं देखना, through each of these object, जो अलग-अलग ऑब्जेक्ट आपने लिए हैं उसके थ्रू देखना है, यानी उसको सामने ले आओ और फिर देखो कि क्या स्विच दिख रही है कि नहीं, या जो भी ऑब्जेक्ट आपने लिए हैं वो दिख रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर दूर का ऑब्जेक्ट मैंने स्विच लिया है। अब स्विच के सामने जैसे पेंसिल की बात करें ना, तो पेंसिल मैं ले आता हूँ। तो यहाँ देख सकते हो जब मैं पेंसिल को सामने ले आया तो स्विच अब नहीं दिख रही है। इसका मतलब पेंसिल के आर पार हम नहीं देख सकते। क्यों नहीं देख पा रहे हैं? क्योंकि देखो लाइट स्विच पे तो पड़ रही है, लेकिन वो लाइट टकरा कर हमारी आंखों तक नहीं पहुंच पा रही है। अगर लाइट पेंसिल को पार कर जाती तो वो हमारी आंखों तक पहुंच जाती और स्विच को हम देख लेते, लेकिन अभी पेंसिल के केस में स्विच को हम नहीं देख पा रहे हैं।
तो आपने देख लिया कि पेंसिल के आर पार जो ऑब्जेक्ट हमने लिया था, जो स्विच ली थी, वो नहीं दिख पा रही थी। तो हम लिखेंगे नॉट एट ऑल, बिल्कुल भी आर पार पेंसिल के नहीं दिख पाएगा। पीछे क्या है, बिल्कुल भी नहीं दिखेगा। तो नॉट एट ऑल है तो हम क्या कह सकते हैं कि ये कैसा ऑब्जेक्ट है, OPAQUE है, क्योंकि बिल्कुल भी लाइट उसके आर पार नहीं हो पा रही। जो ऑब्जेक्ट हमने स्विच लिया था ना, तो स्विच नहीं दिख पा रही, इसका मतलब स्विच से निकलने वाली जो लाइट है, ट्यूबलाइट से लाइट पड़ी स्विच पे, स्विच से आ रही थी लेकिन सामने पेंसिल आ गई, पेंसिल को पार नहीं कर पाई, इसलिए हम नहीं देख पाए, तो बिल्कुल भी नहीं दिखी, इसलिए OPAQUE कहेंगे। रबर बॉल का भी इसी तरह चेक कर सकते हो, रबर की बॉल आप लोगे तो उसके आर पार भी आप नहीं देख सकते, तो आप लिखोगे नॉट एट ऑल, तो रबर की बॉल भी आपकी क्या है, OPAQUE है। अब तीसरा वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर जगह आपको गलत चीज़ें मिलेंगी, लेकिन यहाँ पर मैं आपको सही चीज़ बताऊंगा with proof. Sheet of writing paper, लिखने वाला जो पेपर होता है वो क्या होता है, क्या उसके आर पार हम देख सकते हैं? तो यहाँ एक चीज़ समझ लो, अभी मैं आपको दिखाऊंगा, उससे पहले एक चीज़ समझ लो। यहाँ देखो क्या लिखा हुआ है, नॉट वेरी श्योर, यानी आपसे पूछ रहा है कि आप पक्का नहीं है कि इसके आर पार हम देख सकते हैं कि नहीं, पूरी तरह से, पार्शली या बिल्कुल भी नहीं। तो मैं कहूँगा यस, हाँ, पक्का हम नहीं कह सकते। क्यों नहीं कह सकते?
कभी-कभी उसके आर पार पार्शियली दिखेगा, हल्का हल्का दिखेगा, कभी-कभी बिल्कुल भी नहीं दिखेगा। हमको ऑब्जेक्ट क्या लेना था? दूर लेना था। तो दूर का ऑब्जेक्ट अगर हम शीट ऑफ पेपर के थ्रू देखना चाहेंगे तो नहीं दिखेगा। लेकिन नहीं दिखेगा कब, ये थोड़ा समझ लो। एक स्टेटमेंट यहाँ मैं लिखता हूँ, इसको आप खुद भी लिख लेना ताकि आपको याद रहे। Luminous object can be seen but not non luminous, यानी वो ऑब्जेक्ट जिनके पास अपनी खुद की रोशनी है, जैसे मोमबत्ती हो गई, टॉर्च हो गई, सन हो गया, लेज़र लाइट हो गई, इस तरह की जो चीज़ें हैं जिनके अंदर से लाइट निकल रही होती है, वो तो आपको पेपर के आर पार दिखेगी, लेकिन वो ऑब्जेक्ट जिनके पास अपनी खुद की लाइट नहीं है वो आपको नहीं दिखेगी।
अब इस स्विच को हम पेपर के थ्रू देखने की कोशिश करते हैं कि क्या दिखता है कि नहीं। तो एक शीट ऑफ पेपर मैं इसके सामने ले आता हूँ। आप देख सकते हो अब स्विच ये बिल्कुल नहीं दिख रही है, लेकिन ये शीट ऑफ पेपर आपका OPAQUE नहीं है। क्यों? क्योंकि जो हमारी स्विच है वो नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है, वो इस पेपर के थ्रू नहीं दिख पाएगा, यानी अगर दूर है तो नहीं दिख पाएगा। बाकी देखो मेरा जो फिंगर्स है पीछे वाली वो आपको दिख रही होगी, ठीक है, पीछे ये पीछे आपकी जो फिंगर्स है वो आपको विजिबल होंगी हल्की हल्की। अगर इस स्विच की जगह हम एक लुमिनस ऑब्जेक्ट ले लेते हैं तो आप देखोगे इस पेपर के थ्रू हमको वो ऑब्जेक्ट दिखेगा। जैसे हम लेज़र टॉर्च की बात कर लें तो यहाँ देख सकते हो जो लेज़र लाइट है वो हमको पेपर के थ्रू दिख रही है। पीछे मैंने लेज़र लाइट जलाई है और वो हमको पेपर के आर पार दिख रही है।
तो क्या समझ में आया कि जो शीट ऑफ राइटिंग पेपर है, लिखने वाला जो पेपर है, उससे पार्शियली यानी हल्का हल्का हम देख सकते हैं अगर वो ऑब्जेक्ट ल्यूमिनस है, यानी उसके पास अपनी रोशनी है। अगर अपनी रोशनी नहीं है, टकरा के उससे रोशनी आ रही है तो हम नहीं देख पाएंगे। इसीलिए यहाँ पर देखो लिखा हुआ है not very sure, बिल्कुल पक्का हम नहीं कह सकते, क्योंकि ये डिपेंड करेगा आपने कैसा ऑब्जेक्ट लिया है, किस ऑब्जेक्ट को आप उस शीट ऑफ पेपर के थ्रू देख रहे हो। दूर जो ऑब्जेक्ट आपने लिया है वो ल्यूमिनस है कि नॉन ल्यूमिनस है। ल्यूमिनस है तो दिखेगा, नॉन ल्यूमिनस है तो नहीं दिखेगा। पूरी तरह से तो दोनों ही नहीं दिखेगा, पार्शियली दिखेगा। तो पार्शियली अगर दिख रहा है तो हम कहेंगे ट्रांसलूसेंट है। इसीलिए इसके अंदर हम क्या लिखेंगे कि ऑब्जेक्ट कैसा है, ट्रांसलूसेंट। बहुत सी जगह लोग लिख देते हैं कि जो शीट ऑफ पेपर है वो OPAQUE होता है। OPAQUE नहीं होता, वो ट्रांसलूसेंट होता है। अच्छा, OPAQUE क्यों कहते हैं? क्योंकि दूर का ऑब्जेक्ट दिख ही नहीं रहा, नहीं दिख रहा तो OPAQUE कहते हैं। तो मैंने आपको बता दिया कि कौन सा ऑब्जेक्ट दिखेगा कौन सा नहीं दिखेगा। जो OPAQUE ऑब्जेक्ट होता है उसके आर पार तो चाहे ल्यूमिनस ले लो, नॉन ल्यूमिनस ले लो, कुछ भी नहीं दिखेगा। ट्रांसलूसेंट में एक केस होता है कि जो ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है वो दिखते हैं, नॉन ल्यूमिनस नहीं दिखते, कुछ में दिखते भी हैं, नॉन ल्यूमिनस भी दिख जाते हैं अगर बहुत हल्का है। जैसे आपका जो आपका ट्रेसिंग पेपर होता है उसके आर पार आपको जो नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है वो भी दिख जाता है। तो इतनी कहानी अगर नहीं समझ में आई तो इतना सिंपल याद रखना, जो आपका शीट ऑफ राइटिंग पेपर होता है उसके आर पार कुछ चीज़ें हम देख सकते हैं, कुछ चीज़ें नहीं देख पाते। अब कुछ चीज़ें हम देख ले रहे हैं तो फिर वो ट्रांसलूसेंट के अंदर आएगा, क्योंकि OPAQUE के अंदर तो हम कुछ भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं देख सकते, और transparent में सब कुछ बिल्कुल पूरा पूरा देख सकते हैं। तो ये बीच का है तो ट्रांसलूसेंट आ गया, ठीक है।
बाकी जो मैंने आपको समझाया अगर वो समझ गया तो बहुत ही अच्छी बात है। तो ये टॉपिक देखो हमारा कंप्लीट हो गया। इसी तरह से डिटेल में लाइन बाय लाइन बिल्कुल बाल की खाल निकालते हुए पढ़ेंगे ताकि हर चीज़ बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाए। कुछ लोग बुक्स के बारे में मुझसे पूछ रहे थे। In my opinion Oswal books are best. मैंने इसको देखा है और इसके अंदर वो सारी चीज़ें हैं जिसकी आपको ज़रूरत पड़ेगी मैक्सिमम स्कोर करने के लिए। जैसे मैं थोड़ा सा आपको बताता हूँ, एक तो इसके अंदर चैप्टर की आपको समरी मिल जाएगी जो कि रिवीजन में आपको हेल्प करेगी। दूसरा, इस तरह के आपको माइंड मैप्स मिल जाएंगे, एक्टिविटी का एक्सप्लेनेशन और उसके क्वेश्चंस के आंसर आपको मिल जाएंगे। इन टेक्स्ट क्वेश्चन हो गए जैसे टेबल के सोल्यूशन, और बीच बीच में जो आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे आप यहाँ देख सकते हो ये आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया आर फैट प्रोटीन, ये पूरा क्वेश्चन, इसके सोल्यूशन भी आपको मिल जाएंगे। यहाँ आप देख सकते हो क्वेश्चन और उसके आंसर यहाँ पर दिया हुआ है। इसी के साथ साथ एक्सरसाइज के क्वेश्चंस के सोल्यूशन और जो NCERT एग्जाम्पलर है जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके सोल्यूशन भी आपको यहाँ मिल जाएंगे विद एक्सप्लेनेशन। और सबसे इंपॉर्टेंट जो आपका नया सिलेबस है उसके अंदर जो कॉम्पिटेंसी या critical thinking based questions add किए गए हैं, तो वो क्वेश्चन और उनके सोल्यूशन भी आपको यहाँ मिल जाएंगे। तो एक कंप्लीट चीजें आपको इसके अंदर मिल जाएंगी। तो इस बुक का जो लेटेस्ट एडिशन है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से क्लिक करोगे तो आप अमेजन में पहुंच जाओगे, वहां से परचेज कर सकते हो। 11.2 what exactly are shadows. ये जो शैडो होती है, परछाई होती है, वो हकीकत में होती क्या है? परछाई तो हम जानते हैं कि हाँ परछाई बनती है, लेकिन क्या है इसको और डिटेल में समझेंगे। उसके लिए एक एक्टिविटी करनी है, एक्टिविटी 2। अब जो ऑब्जेक्ट्स आपने लिए थे उनमें से जो OPAQUE हैं उनको एक एक करके आपको लेना है, यानी उनको सनलाइट में ले जाना है, सूरज की रोशनी में ले जाना है। स्लाइटली अबव द ग्राउंड, थोड़ा सा ग्राउंड के ऊपर रहें वो। आपको ग्राउंड में क्या दिखेगा? भाई शेडो बनेगी, परछाई बनेगी और क्या। अब आप ये जानते हो कि जो डार्क पैच है, जो डार्क सा धब्बा होगा, थोड़ा सा अंधेरे वाला एक निशान टाइप का बनेगा ग्राउंड पे, वो किसकी वजह से बनता है? शेडो की वजह से, यानी वो परछाई ही होती है, उसी परछाई का ही निशान होता है वो। कभी-कभी आप पहचान जाते हो ऑब्जेक्ट को शेडो देख के, यानी परछाई देख के आपको आइडिया लग जाता है कि हाँ ये किस ऑब्जेक्ट की, किस चीज़ की परछाई है। जैसे नीचे आप फिगर में देख सकते हो, ये ऊपर देखोगे ये एक ट्री की परछाई है, बहुत क्लियर ये भी नहीं है, लेकिन हाँ हल्का सा आइडिया आपको लग रहा होगा। इसी तरह नीचे वाली देखोगे तो कोई रेक्टेंगुलर चीज़ है उसकी परछाई बन रही है, कोई कार्डबोर्ड हो सकता है, कोई शीट हो सकती है, या जैसे इस इमेज में देख सकते हो एक फ्लावर है उसकी शेडो बन रही है। तो अगर फ्लावर वाला हिस्सा मैं आपको ना दिखाऊं, सिर्फ शेडो दिखाऊं, तो भी आप आइडिया लगा सकते थे कि कोई फ्लावर है उसकी ये लीव्स वगैरह हैं, ये डाल उसकी है, या कोई आदमी खड़ा है उसकी परछाई बनती है तो भी आइडिया लगा लेते हो कि हाँ किसी इंसान की परछाई है। मतलब एग्जैक्टली आप ये नहीं पहचान सकते कि हाँ कौन बंदा है, लेकिन इंसान है इतना आइडिया लग सकता है। तो कभी-कभी आप ऑब्जेक्ट को पहचान जाते होंगे शेडो देख के। अब क्या करना है, spread a sheet of paper on the ground. एक पेपर को ग्राउंड पे फैला लो। होल्ड अ फैमिलियर ऑब्जेक्ट, यानी ऐसा ऑब्जेक्ट लेना है जिसको आप जानते हो, उसको आपको होल्ड करना है कुछ हाइट पे, थोड़ा सा ग्राउंड के ऊपर रखना ताकि उसकी जो शेडो है वो शीट ऑफ पेपर पे बने।
यानी अगर पेपर नहीं लगाओगे तो परछाई ज़मीन पे बनेगी, जो आप छत पे जैसे अगर हो वहाँ धूप आ रही है तो छत पे बनेगी। अगर जहाँ परछाई बननी वहाँ पेपर लगा दोगे तो वो परछाई आपके पेपर के ऊपर बनेगी। अपने किसी दोस्त से आपको कहना है कि वो शेडो की आउटलाइन को ड्रॉ कर ले, यानी आप ऑब्जेक्ट पकड़े रहोगे और जो परछाई बनेगी उस पेपर पे, अपने किसी फ्रेंड से कहना कि वो परछाई को आप ड्रॉ कर लो, यानी उसकी जो आउटलाइन है, बाउंड्री बाउंड्री है, उसको आप ड्रॉ कर लो। जैसे मान लो आपने बॉल को होल्ड किया है तो बॉल की परछाई इस तरह से बनेगी, तो आपके फ्रेंड को क्या करना है, ऐसे ऐसे इसकी बाउंड्री को बस बना लेना है, ठीक है। इसी तरीके से दूसरे जो ऑब्जेक्ट्स हैं उनकी भी जो शेडो है उसकी आउटलाइन को अपने दोस्त से कह के बनवा लेना है। तो जब पेपर लेके हटोगे वहाँ से तो परछाई खत्म हो जाएगी, लेकिन जो आउटलाइन आपने बनाई थी वो बची रह जाएगी। जैसे ये जो परछाई है अगर इसको हम हटा दें तो देखो इस तरह से सिर्फ आउटलाइन बची रह जाएगी। अब अपने दूसरे दोस्तों से पूछना है कि पहचानो ये ऑब्जेक्ट कौन सा है, सिर्फ आउटलाइन दिखा के कितने ऑब्जेक्ट हैं जिनको वो पहचान पाए सही सही। तो इसका सिंपल सा आंसर ये है कि कुछ ऑब्जेक्ट हो सकता है उन्होंने पहचान लिया हो और कुछ ऐसे भी ऑब्जेक्ट होंगे जिनको वो ना पहचान पाए हों। तो दोनों चीज़ें यहाँ हो सकती हैं, यानी हर ऑब्जेक्ट को उसकी सिर्फ परछाई देख के तो नहीं पहचाना जा सकता। क्या आप शेडो को ऑब्जर्व कर सकते हो डार्क रूम में, यानी क्या परछाई आपको दिखेगी अगर बिल्कुल रूम में अंधेरा हो? भाई अंधेरे में तो ऑब्जेक्ट नहीं दिखता, परछाई क्या दिखेगी? या रात का टाइम हो और कोई लाइट ना हो तो क्या शेडो दिखेगी? नहीं दिखेगी। क्या आप उस केस में शेडो को ऑब्जर्व कर सकते हो, आपको दिखेगी क्या शेडो जब लाइट का सोर्स तो हो, यानी लाइट तो हो, किसी रूम में मान लो लाइट जल रही है लेकिन उस रूम के अंदर और कुछ ना हो, तो ये चीज़ तो आप सिंपल जानते हो कि परछाई किसी चीज़ की बनती है। अगर वो रूम खाली है, कोई चीज़ है ही नहीं, तो परछाई किसकी बनेगी? हवा की तो परछाई बनेगी नहीं। तो इससे ये बात हमको समझ में आई कि हमें एक सोर्स ऑफ लाइट की ज़रूरत पड़ेगी और एक opaque object to see a shadow, यानी अगर हमको शेडो देखनी है तो एक तो लाइट की ज़रूरत है, यानी जो सोर्स ऑफ लाइट है वो होना चाहिए और OPAQUE ऑब्जेक्ट होना चाहिए। अब आप कहोगे OPAQUE ऑब्जेक्ट ही क्यों चाहिए, तो ये बताओ शेडो क्यों बनती है? जैसे आप धूप में खड़े हो गए तो आपकी परछाई बनेगी, तो जब आप नहीं थे तो सनलाइट पूरी तरह से पड़ रही थी उस जगह पर, जैसे मान लो आप छत पे खड़े हुए तो छत पे आपके बन रही थी, लेकिन आप जब खड़े हो गए सामने तो आपने कुछ लाइट को वहाँ ज़मीन पे पड़ने से रोक लिया, वो लाइट आपके ऊपर पड़ रही थी और ज़मीन के उस हिस्से तक नहीं पहुँच पाई, तो इसलिए वो हिस्सा थोड़ा सा अंधेरे वाला हो गया, और उसी अंधेरे वाले हिस्से को जो डार्क पैच बनता है उसी को तो हम शेडो कहते हैं। तो OPAQUE ऑब्जेक्ट होगा तो लाइट रुकेगी, अगर transparent होगा तो लाइट पार होकर चली जाएगी, तब तो अंधेरा कैसे हो पाएगा, और अंधेरा नहीं होगा तो शेडो नहीं बनेगी, ठीक है। इसीलिए OPAQUE ऑब्जेक्ट की ज़रूरत पड़ती है और सोर्स ऑफ लाइट की। क्या कोई और चीज़ की ज़रूरत पड़ती है? सोचो। तो चलिए इसे भी हम ट्राई कर लेते हैं कि क्या और भी कोई चीज़ चाहिए। उसके लिए हमको activity 3 करना पड़ेगा। अब ये वो एक्टिविटी है जिसको आपको डार्क में करना है, अंधेरे में आपको करना है। तो शाम के टाइम आप किसी ओपन ग्राउंड में जाओ अपने दोस्तों के साथ, आपको एक टॉर्च ले लेनी है, एक बड़ा सा कार्डबोर्ड की शीट ले लो अपने साथ। अब टॉर्च को होल्ड करना है ग्राउंड के करीब और उसे शाइन करना है अपवर्ड, यानी टॉर्च मारना है ऊपर की तरफ, इस तरह से कि जो लाइट है वो आपके दोस्त के चेहरे पे पड़े। तो इसको थोड़ा सा मैं आपको बना कर अगर दिखाऊं कि जैसे मान लो ये ग्राउंड है, ठीक है,
और ये आपका दोस्त ऐसे खड़ा हुआ है। आपको टॉर्च को कहाँ रखना है? ग्राउंड के करीब रखना है। तो इस तरह से टॉर्च लेनी है और टॉर्च की लाइट कहाँ पड़नी चाहिए? आपके दोस्त के चेहरे पर पड़नी चाहिए, ठीक है। ऐसे लाइट जाएगी। तो अब आपके पास क्या है? एक सोर्स ऑफ लाइट है, टॉर्च आपने लिया है और लाइट किसी OPAQUE ऑब्जेक्ट पे पड़ रही है, जो आपका दोस्त है वो OPAQUE है। अगर कोई ट्री या बिल्डिंग या कोई और ऑब्जेक्ट आपके दोस्त के पीछे नहीं है, would you see the shadow of your friend's head? क्या आपके दोस्त के सर की परछाई बनेगी? यानी अभी हमने देखा कि लाइट सोर्स की ज़रूरत है और OPAQUE ऑब्जेक्ट की ज़रूरत है, वो दोनों चीज़ें हैं तो परछाई बननी चाहिए। इस केस में जो अभी हमने एक्टिविटी की, क्या इस केस में परछाई बनेगी? क्योंकि जिस चीज़ पे लाइट पड़ेगी उसी के पीछे उसी की परछाई बनेगी। तो सर पे लाइट पड़ी तो सर की परछाई बननी चाहिए, तो क्या बनेगी? सवाल ये है। तो आपको परछाई नहीं दिखेगी। नहीं दिखेगी मतलब क्या है? क्या बनेगी भी नहीं? तो शैडो होगी लेकिन आपको दिखेगी नहीं। This does not mean that there is no shadow. तो शैडो अगर आपको नहीं दिख रही है तो इसका मतलब ऐसा नहीं कि शैडो है ही नहीं। शैडो है, परछाई है, लेकिन आपको नहीं दिख रही है। After all the light from the torch is not able to pass through his body to the other side. तो जैसे मैंने बताया कि लाइट जब रुकती है तो उसके पीछे उस चीज़ की परछाई बनती है। अगर मैं लाइट के सामने खड़ा हो जाऊंगा तो पीछे की तरफ मेरी परछाई बनेगी, क्योंकि वो लाइट मुझे पार होके पीछे की तरफ नहीं जा पा रही है। तो जिस हिस्से में नहीं जा पा रही है वहाँ पर अंधेरा होगा और वही शैडो होगी। तो यहाँ जो हमने एक्टिविटी की वहाँ पर हमको शैडो दिखेगा नहीं, लेकिन शैडो होगी। ये कैसे हम जानेंगे? तो आपको अपने दोस्त से कहना है कि वो होल्ड करे वही जो कार्डबोर्ड शीट आप लिए थे बिहाइंड योर फ्रेंड। तो एक दोस्त जिसके ऊपर आप लाइट मार रहे हो, दूसरे दोस्त से कहना है कि उसके पीछे जाके खड़े हो जाओ, वहां पर आपको एक कार्डबोर्ड लगा देना है। क्या अब शैडो दिख रही है उस कार्डबोर्ड शीट पे? तो अब फिगर ऊपर आप देख सकते हो किस तरह से टॉर्च मारोगे, ये बंदा सामने खड़ा है। तो पहले कुछ नहीं था तो शैडो हमको नहीं दिख रही थी, लेकिन अब कार्डबोर्ड लगा दिया तो देखो पीछे की तरफ शैडो बन रही है। अब इससे क्या बात समझ में आई? Thus the shadow can be seen only on screen. जो शैडो है, जो परछाई है, वो किसी स्क्रीन पे दिखेगी। स्क्रीन का मतलब कोई चीज़ होनी चाहिए जिसके ऊपर वो परछाई बने, हवा में तो बनेगी नहीं। भाई ये चीज़ तो आप खुद ही ऑब्जर्व करते हो कि परछाई जब बनती है तो कहीं किसी चीज़ पे बनती है ना, ज़मीन पे बन गई, दीवार पे बन गई, पर्दे के सामने खड़े हो तो पर्दे पे बन गई, किसी ना किसी चीज़ पे बनेगी। तो जिस चीज़ पे आपकी परछाई बनेगी उसको हम स्क्रीन कहते हैं। अगर स्क्रीन नहीं होगी तो फिर आपको परछाई नहीं दिखेगी। तो जो आपका ग्राउंड हो गया या कमरे की दीवार हो गई, बिल्डिंग हो गई या और कोई भी जो सरफेस है वो स्क्रीन की तरह ऐड कर सकती है ताकि जो शैडो है उसको आप ऑब्जर्व कर सको। अब शैडो से हमको क्या पता चलता है? Shadows give us some information about the shape of objects. Shadow हमको कुछ इन्फॉर्मेशन देता है जो भी ऑब्जेक्ट जिसकी शैडो बन रही है उसके शेप के बारे में। याद रखना सम इन्फॉर्मेशन मिलेगी, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी उसका शेप कैसा है, कुछ इन्फॉर्मेशन, हल्का सा आइडिया हमको मिलेगा। ये डिपेंड करेगा किस तरह से शैडो बन रही है, कहाँ पर लाइट है, ऑब्जेक्ट कैसे रखा है, वो सारी चीज़ें भी हम देखेंगे। कभी-कभी जो शैडो है ना वो मिसलीड कर सकती है ऑब्जेक्ट के शेप के बारे में, यानी आपको परछाई में कुछ दिख रहा होगा
और परछाई से आपने आइडिया लगा लिया कि ये ऑब्जेक्ट का शेप इस तरह से होगा, लेकिन हकीकत में उसका शेप अलग होगा। जैसे आप फिगर 11.4 में देख सकते हो, कुछ Shadows है जो कि हम क्रिएट कर सकते हैं अपने हाथ से, and make believe that they are shadows of different animals. यानी हाथ से हम परछाई बना सकते हैं और परछाई देखने में ऐसी लगेगी कि जैसे वो कोई एनिमल है। Have fun, थोड़े से मज़े कर लो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, हो सकता है आपने बनाया भी हो कि इस तरह से आप फिंगर करोगे तो आपको पीछे इस तरह से शेडो बनेगी। ये आर्ट होती है, आप इसको सर्च भी कर सकते हो यूट्यूब पे, आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएगी कि किस तरह से आपको हाथ को रखना है, कैसे अपनी फिंगर्स को अरेंज करना है कि परछाई में कौन सा एनिमल बने। तो जैसे ये वुल्फ टाइप का कुछ बनना है, ये हिरन टाइप का या गोट टाइप का, ये बर्ड वाला है, इस तरह से आप अपने हाथ को करोगे ना तो जो परछाई बनेगी पीछे वो ऐसे लगेगा कोई चिड़िया है। तो सिर्फ किसी को अगर परछाई दिखाया जाए तो हो सकता है वो कहेगा ये तो एनिमल की परछाई है, लेकिन हकीकत में वो हाथ होते हैं। तो कभी-कभी धोखा भी दे सकती है ये परछाई। अब एक्टिविटी 4 कर लेते हैं। आपको एक चेयर को अपने स्कूल के ग्राउंड में रख देना है जब धूप निकली हो। आपको क्या चीज़ ऑब्जर्व होगी जो परछाई बनेगी चेयर की, उससे क्या जो शेडो है वो एक एक्यूरेट पिक्चर देगी कि चेयर का शेप कैसा है? यानी उस चेयर की परछाई अगर आपको मैं सिर्फ दिखा दूं तो उस परछाई को देख के आप बता सकते हो कि चेयर कैसी होगी। अगर चेयर को थोड़ा सा टर्न अराउंड करें, थोड़ा सा घुमाएं, तो किस तरह से जो शेप है शेडो का वो चेंज होगा। तो यहाँ पर मैंने कुछ इमेज ली है, मैं इसको धूप में जाके नहीं कर पाया क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी थी और सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करना था तो वो रूम में भी हो सकता था। तो इधर राइट साइड में बल्ब था, उसकी रोशनी है, तो ऐसे मैंने चेयर रख दी। तो देखो ये परछाई बननी है, ये शेडो बननी है। तो इस शेडो को देख के क्या कुर्सी का आइडिया लगाया जा सकता है? सिर्फ आप शेडो वाले फोकस करो तो क्या आपको कुर्सी का कुछ आइडिया लगेगा? कुर्सी है, इसको मैंने थोड़ा सा टर्न किया इस तरह से, तो देखो अब इस तरह से परछाई बननी है। तो सिर्फ परछाई पे ध्यान दो कि इस परछाई को सिर्फ मैं आपको दिखाऊं तो कुर्सी का आइडिया लगेगा। ये वाली देखो, हो सकता है आप सिर्फ परछाई देख के ये भी नहीं पता कर सको कि ये चेयर की है। तो जो हम चेयर को टर्न कर रहे हैं तो आप देख सकते हो उसकी जो परछाई है वो अलग-अलग टाइप की बन रही है। तो हमसे ये पूछा था ना कि जो शेडो है वो क्या एक्यूरेट पिक्चर देगी कि चेयर का शेप क्या है, तो इसका आंसर होगा नो, एक्यूरेट पिक्चर नहीं देगी कि अगर परछाई दिखा दिया जाए और उस तरह से सिर्फ परछाई देख के आप कुर्सी का बना दो डायग्राम या बता दो कैसी कुर्सी है, तो वो नहीं हो सकता। और ये भी हमने देख लिया कि अगर चेयर को हम टर्न करेंगे तो उसके साथ साथ शेडो भी चेंज होगी। अब एक पतली सी नोटबुक आपको ले लेनी है और उसकी परछाई को देखो, फिर आपको एक रेक्टेंगुलर बॉक्स ले लेना है और उसकी परछाई को देखो। क्या दोनों जो परछाई है वो एक ही शेप की आपको लग रही है, यानी उनका जो शेप है वो मिलता जुलता है? तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस इमेज में मैंने एक पतली सी नोटबुक ली है और लाइट ये राइट साइड में ऊपर की तरफ है और लाइट पड़ रही है इसके ऊपर, और इसकी जो शेडो है आप तो आप ये देख सकते हो, हाथ वाला हिस्सा मेरा हटा दो क्योंकि हाथ की भी शेडो बन रही है। सिर्फ नोटबुक की शेडो देखोगे तो आपको इस तरह से दिखेगा, एक रेक्टेंगुलर शेप की शेडो बन रही है। अब यहाँ पर नीचे देखो एक बॉक्स मैंने लिया है, ये मेरे पेन टैबलेट का बॉक्स है, इसका भी शेप रेक्टेंगुलर है। तो दोनों का शेप जो है वो मिलता जुलता है कि नहीं, बस साइज थोड़ा छोटा बड़ा है लेकिन जो शेप है वो लगभग एक ही जैसा है। तो हमसे ये पूछ रहा था कि क्या दोनों जो शेडो है वो सिमिलर शेप की है, यानी एक ही जैसे शेप की है, तो हम कहेंगे यस।
तो यहाँ से हमको क्या पता चला कि सिर्फ शेडो देख के हम ऑब्जेक्ट का आइडिया नहीं लगा सकते। दोनों चीजें हमारी कितनी अलग थी, एक नोटबुक था और एक रेक्टेंगुलर बॉक्स था, दोनों की शेडो लगभग एक ही जैसी बनी, क्योंकि नोटबुक भी हमारी रेक्टेंगुलर शेप की होती है और जो बॉक्स हमने लिया वो भी रेक्टेंगुलर शेप का है, तो परछाई भी उस एक ही जैसी बनी, लेकिन दोनों ऑब्जेक्ट कितने अलग हैं। इसी तरह से फ्लावर ले लो या कोई और ऑब्जेक्ट ले लो अलग अलग कलर के, और उनकी शेडो को देखो, जैसे आप रेड रोज ले लो, येलो रोज ले लो, ठीक है, ये दोनों आपने ले लिया, क्या जो शेडो है वो अलग अलग कलर की आपको दिखेगी? यानी रेड रोज की और येलो रोज की दोनों की क्या शेडो अलग अलग बनेगी? भाई शेडो तो वही अंधेरे टाइप की बनती है, ऐसा तो होता नहीं कि ऑब्जेक्ट के कलर पे डिपेंड करे कि अगर रेड कलर का ऑब्जेक्ट लिया है तो शेडो इस तरह से बनेगी, अगर येलो कलर का लिया है तो शेडो उस तरह से बनेगी। शेडो कलर पे तो डिपेंड करती नहीं, ठीक है। तो यही पूछ रहा है कि क्या जो शेडो है वो अलग अलग कलर की बनेगी जब ऑब्जेक्ट हम अलग अलग कलर की लेंगे, तो इसका आंसर होगा नो, शेडो अलग अलग नहीं बनेगी। अब एक लंबा सा बॉक्स ले लेना है और उसकी जो शेडो है वो ग्राउंड पे देखो। When you move the box around, जब आप बॉक्स को मूव कराओगे, you may see that the size of the shadow change. Box को मूव कराओगे तो शेडो का जो साइज है वो भी चेंज होगा। अब ये बताओ, when is the shadow of the box shortest? Box की जो शेडो बननी है वो छोटी कब बनेगी, किस केस में बनेगी? जब जो लॉन्ग साइड है बॉक्स का उसे पॉइंट किया जाए सन की तरफ, या जो मैंने एक्टिविटी की है बल्ब की तरफ, यानी जो लाइट सोर्स है उसकी तरफ लंबा वाला हिस्सा जब हम करेंगे तब छोटी शेडो बनेगी, या जब छोटा वाला हिस्सा पॉइंट करेंगे सन की तरफ तब बनेगी। तो चलिए देखते हैं इसको। अब ये देखो, मोबाइल का बॉक्स मैंने लिया और राइट साइड ऊपर में उधर से रोशनी आ रही थी बल्ब की, यानी जो लाइट पड़ रही है वो इस वाले हिस्से पे पड़ रही है जो कि बॉक्स का छोटा वाला हिस्सा है, ठीक है, छोटा सा ये रेक्टेंगल बन रहा है। अब इसकी शेडो देखो कैसे बन रही है, ये इस तरह से बन रही है, यानी छोटी बननी है। छोटी कैसे बननी है दूसरे केस देख लो, तब आपको आइडिया लगेगा। अब बॉक्स मैंने ऐसे पकड़ लिया, यानी अब लाइट यहाँ पड़ रही है, इस वाले हिस्से पे लाइट पड़ रही है, तब शेडो देखो कैसे बननी है, ये इस तरह से बननी है, ऊपर वाले से तो बड़ी बननी है, यहाँ पर देखो छोटी बननी थी, ये थोड़ी उससे बड़ी बननी है। तो हमसे ये पूछ रहा है कि जो शेडो है वो छोटी कब बनेगी, जब बॉक्स का लंबा वाला हिस्सा सन की तरफ करेंगे यानी सोर्स ऑफ लाइट की तरफ करेंगे या छोटा वाला। तो यहाँ देख सकते हो हमने छोटा वाला हिस्सा सन की तरफ किया है यानी लाइट की तरफ किया है, तब जो शेडो है वो छोटी बननी है, और जब लॉन्ग वाला हिस्सा लाइट की तरफ किया है तो उसकी शेडो भी लॉन्ग बननी है। तो आंसर मिल गया ना आपको। तो शेडो शॉर्टेस्ट कब बनेगी, जब जो शॉर्ट साइड है उसको सन की तरफ हम पॉइंट करेंगे। अब चलिए इस बॉक्स का यूज करते हैं ताकि एक सिंपल कैमरा बनाए। 11.3 अ पिन होल कैमरा। अब क्या ये ज़रूरी है कि हमें कैमरा बनाने के लिए बहुत सारे कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें चाहिए होंगी, बड़े तामझाम वाली चीज़ें चाहिए होंगी? तो ऐसा सही नहीं है। अगर हमको एक सिंपल सा पिन होल कैमरा बनाना है तो उसके लिए आपको बहुत कॉम्प्लिकेटेड चीज़ नहीं चाहिए। सिंपल सी वो चीज़ें जो आपके घर में ही आपको मिल जाएंगी, उससे आप एक पिन होल कैमरा बना सकते हो।
तो कैसे बनाएंगे उसके लिए एक्टिविटी 5 है। मैंने एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड की है, 3 मिनट की वो वीडियो है जहां मैंने बताया कि pinhole camera कैसे बनाया जाता है, फिर उसके अंदर से कैसे इमेज आपको देखने को मिलती है, सारी चीज़ें। तो अगर वो वीडियो आपने देखी है तो ये आने वाला 3 मिनट स्किप कर सकते हो।
जैसे मैंने ले लिया है दो मोबाइल बॉक्सेस, एक थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए, एक छोटा होना चाहिए, इस तरह से कि ये छोटा वाला इसके अंदर जाके स्लाइड कर सके। कैसे? ये इसके अंदर ऐसे जा सके और ऐसे बाहर निकल सके, ठीक है, अंदर बाहर ये हो सके। इसका मतलब एक साइड जो बॉक्स का है वो ओपन होना चाहिए। तो ये मैंने इस तरह से ओपन कर लिया है। ये साइड इसको आप कट भी कर सकते हो। इसी तरह से ये वाला भी आपका ओपन होना चाहिए। अब बड़े वाले बॉक्स की बात कर लें तो इसके बीचों बीच में आपको एक होल करना है। तो ये एक होल हो गया। अब ये दूसरा वाला बॉक्स हम ले लेते हैं, इसमें आपको एक स्क्वायर कट करना है। वैसे जनरली 5 टू 6 सेंटीमीटर का एक स्क्वायर बना के यहाँ कट कर लिया जाता है, लेकिन आप देख सकते हो इसकी बॉक्स की थिकनेस कम है, तो अगर आपको थोड़ा सा बड़ा बॉक्स मिल जाए तो और ही बेस्ट है। लेकिन यहाँ हम बिल्कुल ही फालतू चीज़ों से बना रहे हैं, जो हमको मिल गया बस उठा के बना दिया, इसलिए मैं इसे से बना रहा हूँ। यानी कैसे बनाना है अगर आपको पता है तो आप किसी भी चीज़ से बना सकते हो आसानी से। तो यहाँ पर मैंने 3.5 सेंटीमीटर का स्क्वायर बनाया है। आपके पास बड़ा बॉक्स है तो बड़ा बना सकते हो। अब इस स्क्वायर को कट करके निकाल लेना है। तो ये स्क्वायर कट करके मैंने निकाल लिया है। अब आपको क्या करना है, एक ट्रेसिंग पेपर लेना है या कोई सा भी आप translucent ऑब्जेक्ट ले सकते हो, ठीक है। translucent स्क्रीन की तरह जो काम करे, जैसे मैंने यहाँ पर लिया है। translucent मतलब जिसके आर पार दिख सके लेकिन बहुत ज्यादा क्लियरली ना दिखे, बिल्कुल साफ दिखेगा तो उसे transparent कहेंगे, बिल्कुल ही नहीं दिखेगा तो OPAQUE कहेंगे। इसके आर पार दिखता है लेकिन हल्का हल्का। तो यहाँ आप देख सकते हो मैं हाथ बिल्कुल पीछे अगर रखा हूँ तो ये दिख रहा है, अगर थोड़ा सा दूर कर दूं तो नहीं दिखेगा, यानी इसके आर पार बिल्कुल साफ साफ नहीं दिखेगा लेकिन दिखेगा।
इसे मैंने मोबाइल के बॉक्स से निकाला है। मोबाइल बॉक्स ओपन करोगे तो उसके अंदर पॉलिथीन टाइप की एक चीज़ होती है, वही मैंने यहाँ पर ये लिया है।
अब इसी स्क्रीन से आपको इस स्क्वायर को कवर कर देना है, ठीक है। तो ये मैंने इसको कवर कर दिया। अब क्या करना है, आपको इस छोटे वाले बॉक्स को बड़े वाले बॉक्स के अंदर डाल देना है। बस आपका कैमरा रेडी हो चुका है।
अब ये छोटा वाला बॉक्स बड़े वाले बॉक्स के अंदर है। इधर से मैं दिखाऊं तो अंदर से आपको ये स्क्रीन वाला हिस्सा दिख रहा होगा बीच में। इधर साइड से आप देखोगे तो ये बड़े वाले बॉक्स में जो हमने होल किया था, ये टी के ऊपर आपको एक होल दिख रहा होगा। इसी होल से लाइट जाएगी और वो जो पीछे स्क्रीन आपको दिख रही है ना, वहाँ इमेज बनेगी और वो हमको दिखेगी। तो चलिए इमेज देख लेते हैं। अब यहाँ पर मैं हाथ नीचे से ऊपर की तरफ ले जाऊंगा और कैमरे के अंदर से देखना कैसे बनेगी इमेज। ये मैं हाथ नीचे से ऊपर की तरफ ले जा रहा हूँ, आपको कैमरे में दिखेगा ये ऊपर से नीचे आ रहा है, जबकि मैं नीचे से ऊपर की तरफ ले जा रहा हूँ। तो यहाँ पर आपकी जो इमेज बनती है वो उल्टी बनती है, इन्वर्टेड बनती है।
तो ये आपने देख लिया किस तरह से ये कैमरा वर्क करेगा। अब इसको आप चाहो तो डेकोरेट कर लो, ब्लैक चार्ट पेपर से कवर कर लो, ठीक है, उस पर नाम लिख दो। अब अगर आप थोड़ा सा और बड़ा बॉक्स लोगे ना, थोड़ी इसकी जो चौड़ाई ज़्यादा हो, तो उससे आपको और अच्छा ही कैमरा बनेगा।
तो आपने देख लिया कैसे बनता है, कैसे वर्क करता है। यहाँ पर जो काम की चीज़ें हैं बस वही हम देख लेंगे अब। जैसे मैंने जो स्क्वायर कट किया था वो 3.5 सेंटीमीटर का था, क्योंकि मेरा बॉक्स छोटा था, लेकिन आप थोड़ा सा बॉक्स बड़ा लोगे तो सही रहेगा। उससे आप 5 टू 6 सेंटीमीटर का स्क्वायर कट कर लेना, तो वो स्क्रीन आपकी बड़ी रहेगी, तो इमेज आपको अच्छी दिखेगी। और मैंने ट्रांसलूसेंट स्क्रीन यूज़ की थी, लेकिन वो बहुत अच्छा ट्रांसलूसेंट स्क्रीन नहीं थी। अगर आप ट्रेसिंग पेपर यूज़ करोगे तो और अच्छी इमेज आपको देखने को मिलेगी। अब यहाँ एक और बात कही जा रही है कि आप क्या करो, piece of black cloth use करो जिससे आप अपने सर को और PINHOLE CAMERA को कवर कर सको, क्योंकि जब आप एक साइड से देखोगे, जो खुला वाला साइड है, ठीक है, जैसे यहाँ पर सी वाले फिगर में देखो, यहाँ से आप देखोगे अपनी आंखें लगा के वहाँ पर, तो होगा क्या कि साइड से थोड़ा सा खुला रह जाता है, जिसकी वजह से साइड से लाइट उस बॉक्स के अंदर चली जाती है, जो आपको छोटा वाला बॉक्स है। उससे प्रॉब्लम ये होती है ना, देखो जितना अंधेरा रहेगा उतनी ही अच्छी इमेज आपको देखने को मिलेगी। साइड से अगर लाइट चली गई तो थोड़ी सी रोशनी हो जाएगी, फिर उतनी अच्छी इमेज देखने को नहीं मिलेगी। तो बाहर से अगर ब्लैक क्लोथ से कवर कर लोगे तो उसके अंदर लाइट नहीं जा पाएगी। लाइट जाने का सिर्फ एक ही रास्ता होना चाहिए, वही जो आगे हमने होल बनाया है वहीं से लाइट आए। अब उससे आप दूर के ऑब्जेक्ट देखो, जैसे ट्री हो गया, बिल्डिंग हो गया, ठीक है, अपने PINHOLE CAMERA से। अब इस बात का आपको ध्यान रखना है कि जो भी ऑब्जेक्ट आप देख रहे हो अपने PINHOLE CAMERA से, आर इन ब्राइट सनशाइन, वो जो ऑब्जेक्ट आप देख रहे हो वो बिल्कुल धूप में होने चाहिए, उसके ऊपर धूप पड़ रही हो, यानी बिल्कुल वो रोशनीदार होना चाहिए। जितनी ज़्यादा लाइट उसके ऊपर पड़ेगी उतनी ही लाइट टकरा के आपके PINHOLE CAMERA में आएगी और उतनी ही अच्छी इमेज आपको देखने को मिलेगी। अगर रूम के ऑब्जेक्ट देखना चाहोगे तो आपको बहुत हल्का सा या नहीं दिखेगा, तो बाहर के ऑब्जेक्ट को देखना है जहां बिल्कुल धूप पड़ रही हो, रोशनी हो। अब जो छोटा वाला बॉक्स है उसको आगे पीछे करना है, यानी एडजस्टमेंट करना है। ऐसा नहीं कि आपने छोटा बॉक्स बड़े बॉक्स में डाल दिया अब आपको दिखने लगेगा, थोड़ा सा उसको स्लाइड करना पड़ेगा आगे पीछे, तब आपको पिक्चर देखने को मिलेगी जो आपका ट्रेसिंग पेपर है उस पर। यानी साफ साफ इमेज देखनी है तो आपको थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा उसको। अब एक सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि ये जो PINHOLE इमेज है जो कि PINHOLE CAMERA से बनती है, क्या ये अलग होती है shadows से? या सिंपल बात कर लें, जो इमेजेस होती है, जो तस्वीर होती है, वो शैडो यानी परछाई क्या अलग होती है इससे? तो बिल्कुल ये दोनों चीज़ें अलग हैं। तो हम कहेंगे यस। कैसे अलग है? शैडो के बारे में हमने पढ़ा था, शैडो कब बनती है? जब लाइट आ रही होती है और उसके रास्ते में कोई ऑब्जेक्ट आ जाता है। कैसा ऑब्जेक्ट? OPAQUE object. तो फिर लाइट को आगे जाने से वो रोकता है। जितने हिस्से में लाइट आगे जाने से रुकेगी उस ऑब्जेक्ट के पीछे का वो हिस्सा अंधेरे में रह जाएगा, भाई लाइट पहुंची नहीं पाई पीछे, तो वो अंधेरे में रहेगा। यही अंधेरे वाला हिस्सा क्या होता है? शैडो होता है। जैसे मैं आपको थोड़ा सा बनाकर दिखाऊं, ये एक OPAQUE object है। अब लाइट ऐसे इसके ऊपर आ रही है, अब यहाँ आके इसके आगे नहीं निकल पाएगी क्योंकि ऑब्जेक्ट OPAQUE है। बाकी इधर इसके सामने लाइट पड़ेगी और एक लाइट जो कि ऐसे ऊपर से जा रही होगी ऊपर से निकल जाएगी, वो आके यहाँ पड़ेगी, ठीक है, इसके आगे सब रोशनी रहेगी। लेकिन ये हिस्सा जो यहाँ से यहाँ तक का होगा, क्योंकि यहाँ लाइट नहीं पहुँच पाई, लाइट साइड से ऊपर नीचे जहाँ जहाँ पाई वहाँ निकल जाएगी, लेकिन जो ऑब्जेक्ट के बिल्कुल सामने रहेगी, जो ऑब्जेक्ट पे पड़ेगी, उसके पीछे लाइट नहीं पहुँच पाएगी, तो वो हिस्सा आपका कैसा रहेगा, अंधेरे में रहेगा, वही अंधेरे वाला शेडो है। इमेज कैसे बनती है? तो जैसे मान लो हमारा ये ऑब्जेक्ट है, लाइट इसके ऊपर पड़ती है और पड़ने के बाद इस स्क्रीन पे जाती है। इस स्क्रीन पे जब लाइट पड़ती है तो स्क्रीन पे हमको उस ऑब्जेक्ट की तस्वीर देखने को मिलती है। एक और डिफरेंस है, जो आपकी शेडो होती है वो कलरलेस होती है, उसका कोई कलर नहीं होता, वो बस अंधेरा होता है। वहीं जो इमेज होती है वो कलरफुल होती है, उसके अंदर कलर होता है। तो आपने pinhole कैमरे में जो देखा था उसके अंदर ऑब्जेक्ट का आपको कलर दिख रहा होगा। ट्री देख रहे होगे तो उसकी पत्तियां आपको हरी दिख रही होंगी, उसकी डाल आपको ब्राउन कलर की दिख रही होंगी, ठीक है, जो जैसा कलर होगा वो आपको दिख रहा होगा वहाँ। तो वो इमेज है, उसके अंदर कलर होता है, शेडो में कलर नहीं होता। अब अपने pinhole कैमरा के थ्रू देखो, जो गाड़ी है, लोग आ जा रहे हैं, ठीक है, ब्राइट सनलाइट में, क्या जो पिक्चर हमें कैमरे देखने को मिल रही है वो कलर भी शो कर रही है ऑब्जेक्ट का, जो दूसरे साइड ऑब्जेक्ट हैं उनकी जो इमेज बन रही है क्या उसमें कलर भी है? तो बिल्कुल ये चीज़ हमने देख लिया कि हाँ उसमें कलर देखने को मिलेगा। क्या जो इमेज बन रही है वो इरेक्ट है यानी सीधी है और अपसाइड डाउन या उल्टी है? इमेज सीधी बननी है या उल्टी बननी है? सरप्राइज सरप्राइज, तो सरप्राइज हो जाओगे अगर आपने देखा होगा कि इमेज उल्टी बनती है। मैं हाथ नीचे से ऊपर ले जा रहा था और pinhole कैमरा की स्क्रीन के अंदर कैसे दिख रहा था कि हाथ ऊपर से नीचे आ रहा है, यानी उल्टा बन रहा था। अगर आप खुद बनाकर देखोगे तो ट्री को, गाड़ी को, जिसको भी देखोगे सब उल्टी दिखेगी, यानी ऊपर वाला हिस्सा नीचे और नीचे हिस्सा ऊपर। तो इमेज इरेक्ट नहीं बनेगी, सीधी नहीं बनेगी, कैसे बनेगी? अपसाइड डाउन बनेगी। अच्छा, एक और सवाल हो सकता है आपके मन में आ जाए कि हम ये कैसे मान लें कि उस pinhole कैमरे के अंदर इमेज ही बन रही है और वो चीज़ जो सामने ऑब्जेक्ट है वो हमको डायरेक्ट नहीं दिख रहा है। तो एक तो आइडिया ऐसे लगा सकते हो कि उल्टी बननी है, भाई डायरेक्ट दिखता है तो हमको सीधा दिखता है ना, इमेज उल्टी बननी। दूसरा एक और तरीके से आप समझ सकते हो, यानी कहने का मतलब ये है कि जैसे ये बी वाले में देखो, जो छोटा वाला बॉक्स है, अगर यहाँ पर स्क्वायर में हम ट्रांसलूसेंट स्क्रीन ना लगा के कोई transparent सी चीज़ लगा दे, तो अगर इस साइड से हम देखेंगे, खुले वाले साइड से, तो हमको इसके पार की चीज़ दिखेगी। भाई खोल बना दिया, उसमें transparent सी चीज़ लगा दिया तो transparent के आर पार दिखेगा। जैसे हम ट्री देखेंगे तो ट्री हमको वैसे डायरेक्ट दिखेगा, लेकिन pinhole कैमरा जब पूरा बना लेंगे, जैसा हमने ये सी में बनाया है, तो भी हमको सामने वाला ऑब्जेक्ट दिख रहा है। तो pinhole कैमरे के अंदर जो चीज़ देख रहे हो वो स्क्रीन पे वो इमेज बन रही है, वो डायरेक्ट आप ट्री को नहीं देख रहे हो, या जो भी ऑब्जेक्ट आप देख रहे हो वो डायरेक्ट आपको नहीं दिख रहा है, उसकी इमेज आपको उस ट्रांसलूसेंट स्क्रीन पे बन रही है, उस इमेज को आप देख रहे हो। इसको थोड़ा सा मैं और अच्छे से समझाने की कोशिश करता हूँ आपको।
ये मेरे पास एक मोबाइल शेप का फ्रेम है, बीच में आप देख सकते हो ये मैंने पॉलीथीन लगाई है, यानी एक transparent ऑब्जेक्ट है जिसके थ्रू देखा जा सकता है, जिसके आर पार देखा जा सकता है। अब यहाँ पर इस फ्रेम के पीछे स्विच है और आपको इस बीच में जो पॉलीथीन लगी है उसके आर पार दिख रहा है, यानी आप डायरेक्ट इसको देख रहे हो। ये जो पॉलीथीन यहाँ बनी हुई है इसके ऊपर वो स्विच की इमेज नहीं बननी है, बल्कि इस फ्रेम के थ्रू आप डायरेक्ट देख पा रहे हो, उसके आर पार देख पा रहे हो। ये बात हम कैसे कह सकते हैं? अगर फ्रेम को मैं वैसे ही रखूं, बस थोड़ा सा साइड से उसे देखने की कोशिश करूं,
तब देखना फ्रेम उसी जगह है। जब मैंने अपनी पोजीशन बदली, मैंने देखने का एंगल बदला, अब स्विच नहीं दिख रही है। इसका मतलब कोई चीज़ जब हम डायरेक्ट देखते हैं तो किधर से देख रहे हैं उसका फ़र्क पड़ता है। अभी आपको कुछ दिख रहा है, अपना सर घुमाओगे तो कुछ और दिखने लगेगा, ठीक है। जिधर आपकी आंखें जाएंगी वहाँ पर वो चीज़ दिखेगी आपको, लेकिन इमेज के केस में ऐसा नहीं होता। अब ये देखो, मैंने एक मोबाइल लिया है सामने और इस मोबाइल के अंदर, यानी इस मोबाइल के आर पार मैं नहीं देख रहा हूँ, इसके थ्रू नहीं देख रहा हूँ, बल्कि इसके स्क्रीन पे इमेज बननी है। अब जो काम हमने पहले किया था वही करते हैं, थोड़ा सा साइड से देखने की कोशिश करते हैं। तो कितना भी साइड कर लो, मोबाइल पे जो इमेज बननी है वो वैसे ही है। जब तक कि आप मोबाइल को इधर उधर ना करो, उसी पोजीशन पर रहेगा। तो आप चाहे इधर जाके कितना देख लो, चाहे आप इधर से इतना देख लो, आपको वही स्विच दिखेगी, ठीक है। ऐसे भी आप समझ सकते हो, मैं इधर ले जा रहा हूँ तो मुझे डायरेक्ट स्विच भी दिख रही है, और एक साथ एक ही ऑब्जेक्ट की दो चीज़ कैसे दिख सकती है? इसका मतलब यहाँ जो मोबाइल बनना है वो उसकी इमेज है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे कि pinhole कैमरे के अंदर हमको डायरेक्ट आर पार चीज़ें नहीं दिख रही हैं, बल्कि वो इमेज है जो कि स्क्रीन पे बन रही है, उस इमेज को हम देख रहे हैं। अब चलिए सन की इमेज बनाते हैं अपने pinhole कैमरा से। इसके लिए हमको थोड़ा सा डिफरेंट सेटअप चाहिए होगा, यानी ये वाला pinhole कैमरा आप किनारे रख दो और एक दूसरे तरीके का पिन होल हमको बनाना है। उसके लिए हमको क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, एक लार्ज शीट ऑफ कार्डबोर्ड चाहिए होगा जिसके अंदर एक छोटा सा पिन होल हो बीच में, ठीक है। बड़ा सा एक कार्डबोर्ड ले लो, उसके अंदर एक पिन से होल कर देना, ठीक है। बहुत छोटा सा, बहुत बड़ा होल नहीं करना, छोटा सा होल कर देना है उसके बीच में। अब इस शीट को आपको सन में होल्ड करना है इस तरह से कि जो शेडो है वो एक क्लियर एरिया पे पड़े। भाई कार्डबोर्ड अगर ले आओगे धूप में तो कार्डबोर्ड की परछाई बनेगी नीचे, लेकिन उसके बीच में आपने होल किया है तो उस होल से लाइट पास होते हुए जाएगी तो शेडो के बीच में आपको कुछ दिखेगा। क्या आपको छोटा सा गोल सी इमेज दिख रही है सन की, in the middle of the shadow of the cardboard sheet, क्योंकि बीच में होल किया है तो वहां से लाइट जाएगी। तो क्या सन की इमेज आपको देखने को मिल रही है? तो ये देखो, मैंने कार्डबोर्ड लिया है, इसके बीच में एक छोटा सा होल कर दिया है। लाइट पास होके पीछे जो मैंने स्क्रीन रखी है, वाइट कलर का पेपर रखा है, वहां पर आप देखोगे, वैसे तो शेडो बननी है, शेडो के बीच में छोटी सी रोशनी दिख रही होगी। ये जो बीच में आप देख रहे हो ये सन की इमेज है, ठीक है, गोल सी ये इमेज बन रही है। ये इस तरह से मैंने कार्डबोर्ड को होल्ड किया था, बीच में इस तरह से देख सकते हो ये गोल सा होल है, और यहाँ पर ये गोल सा देखोगे शेडो के बीचों बीच में ये जो रोशनी दिख रही है, ये सिंपल लाइट नहीं पड़ रही है बल्कि सन की इमेज है। इस इमेज में देख सकते हो, इसको थोड़ा सा और मैं जूम करके दिखाऊं तो ये जो गोल सा देख रहे हो ना, ये सन की इमेज है। अब आप कहोगे सर जो कार्डबोर्ड में होल किया था, पिन से किया था तो गोल सा होल बना था, और यहाँ पर जो रोशनी जैसा दिख रहा है ये भी गोल सा है, तो लाइट आके इस पर पड़ रही है, रोशनी है। ये हम कैसे कह सकते हैं कि सन की इमेज है ये? भाई लाइट जहां से पास होती है तो जहां से निकलेगी उसका शेप बनाते हुए आएगी, उसी शेप की रोशनी हमको नीचे देखने को मिलेगी। तो जिस शेप से लाइट पास होके आएगी उसी शेप की रोशनी देखने को मिलेगी। तो गोल सा हमने होल किया था, गोल सी रोशनी देखने को मिल रही है। तो ये हम गारंटी से कैसे कह सकते हैं कि सन की इमेज ही है, सिंपल रोशनी नहीं है? उसके लिए मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ, ये आपके बुक में नहीं दिया लेकिन सिर्फ आपको समझाने के लिए, ताकि आप सही चीज़ अच्छे से समझ सको।
तो एक दूसरा मैंने एक मोटा सा पेपर लिया है और इसके बीच में मैंने एक ट्रायंगुलर होल बना दिया है, ठीक है। इसको मैं जूम करके थोड़ा दिखाऊं, बहुत छोटा सा ये एक ट्रायंगुलर होल है। अब लाइट इससे पास होगी तो क्या होगा, इस शीट की शेडो बनेगी और बीच में हमने ट्रायंगुलर होल बनाया है, तो एक ट्रायंगल वाली रोशनी हमको देखने को मिलेगी। ये यहाँ इस तरह से इस इमेज में देख सकते हो कि ये ट्रायंगल वाला होल है, इसी होल से ऐसे रोशनी जा रही है और इसके पार यहाँ पर ये देखो ट्रायंगल शेप की रोशनी बन रही है। भाई सन तो ट्रायंगल है नहीं, सन की इमेज होती तो यहाँ गोल बनती। तो अभी ये सिर्फ रोशनी पड़ रही है, इसको थोड़ा सा हम अगर एडजस्ट करेंगे तो सन की इमेज बनना शुरू हो जाएगी। वो चीज़ अब मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखो मैंने शीट ले ली है, इसमें बीच में ट्रायंगल वाला होल है, इसको थोड़ा सा एडजस्ट करते हैं, करीब ले जाएंगे स्क्रीन के, तो ये देखो ट्रायंगल शेप की रोशनी बननी कि नहीं, ये ट्रायंगल शेप की रोशनी है। तो अभी तो सिंपल ये लाइट पड़ रही है, सूरज की रोशनी पड़ रही है, लेकिन इस शीट को थोड़ा सा हम अगर एडजस्ट करें, थोड़ा सा इसको दूर ले जाएंगे, तब तक ले जाएंगे जब यहाँ पर गोल सी रोशनी ना देखने को मिले। ये देखो अब आपको ये गोल सा दिख रहा है, तो ये जो गोल सा दिख रहा है ये सन की इमेज है। भाई होल तो हमने ट्रायंगल वाला किया था तो रोशनी ट्रायंगल वाली बननी चाहिए, जो कि बन नहीं थी, लेकिन थोड़ा सा एडजस्ट किया तो ये गोल सी रोशनी देखने को मिल रही है। तो ये गोल सी रोशनी नहीं है, सन की इमेज है, क्योंकि सन गोल है। आप कैसा भी होल बना दो किसी भी शेप का, सन की इमेज थोड़ी ना बदल जाएगी। सन तो गोल है तो इमेज भी गोल ही बनेगी। यहाँ पर आप देख सकते हो, उसको मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखाऊं तो देखो ये वही वाला मैंने लिया है, इसमें ट्रायंगल वाला होल है और यहाँ ये गोल सी जो है इमेज बन रही है। इस वाली इमेज में आपको और अच्छे से दिखेगा, इसको मैं जूम करूँ तो ये देखो गोल सी है, थोड़ा सा इधर उधर एडजस्टमेंट की वजह से ये थोड़ा सी फैली फैली लग रही है। बाकी अब थोड़ा सा सही एडजस्टमेंट करोगे ना तो आपको बिल्कुल गोल सी इमेज देखने को मिलेगी। अब क्योंकि स्क्रीन भी हाथ में पकड़ना है, कैमरा भी पकड़ना है, देखना भी है, इस वजह से थोड़ा सा सही से नहीं आ पाई है। ये चीज़ आप सिंपल खुद से ट्राई कर लेना। अब ज़रा पिन होल इमेज देखना सन की, when an Eclipse यानी ग्रहण वगैरह जब लगे उस केस में पिन होल इमेज देखना सन की। अपने पिन होल और स्क्रीन को थोड़ा सा एडजस्ट करना ताकि क्लियर इमेज देखने को मिले इक्लिप्स के स्टार्ट होने से पहले, यानी सूरज निकला हो और आपको ही मालूम होगा, यानी पेपर वगैरह में निकल आता है कि हाँ आज सूर्य ग्रहण होने वाला है, तो उस टाइम से थोड़ा सा पहले ही आकर एडजस्टमेंट कर लेना कि कितना कहाँ पर हम अपना वो जो कार्डबोर्ड है जिसमें पिन होल हमने बनाया है वो रखें, कहाँ स्क्रीन रखें, कितनी दूरी हो, तो वो एडजस्टमेंट पहले से कर लेना। सन की साफ साफ गोल गोल इमेज दिखने लगे तो बस उसी पर रोके रहना। जैसे ही इक्लिप्स स्टार्ट होगा, look at the image as the eclipse begin, तो जैसे ही ग्रहण स्टार्ट होगा उस समय आप इमेज को देखना कि कैसी बन रही है। आपको ही नोटिस होगा a part of sun's image gradually become darker as the eclipse start. तो इक्लिप्स में होता क्या है, ग्रहण में होता क्या है, सूरज छुपने लगता है। तो सूरज जैसे जैसे छिपता जाएगा, सूरज का जो पार्ट गायब होता जाएगा, आप देखोगे जो इमेज आपकी पिन होल वाली बन रही है उसमें भी ऐसा ही शेप बनेगा जैसा कि सन के साथ हो रहा है। जैसे सन छुप रहा है उसी तरह उसकी इमेज भी छुपती जाएगी। Never ever look directly at the sun. Directly आपको सन की तरफ कभी नहीं देखना है कि सूर्य ग्रहण हो रहा है चलो हम देखें कैसा हो रहा है। उसके लिए आप पिन होल इमेज में देख लो, वो ज़्यादा सही रहेगा। अगर आप डायरेक्ट देखोगे तो ये बहुत ज़्यादा आपके आंखों को हार्म पहुंचाएगा, नुकसान पहुंचाएगा।
अब एक इंटरेस्टिंग सा PINHOLE CAMERA नेचर में भी होता है, यानी वो कोई बनाता नहीं, नेचुरली वो अवेलेबल होता है। कहाँ होता है वो? कभी-कभी हम किसी पेड़ के नीचे से गुजरते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा पत्तियाँ हों, पत्तियों से वो कवर हो, तो हमें देखने को मिलता है small patches of sunlight under it. तो बीच-बीच में आपको रोशनी दिखेगी, ठीक है, जैसे कि आप नीचे फिगर में देख सकते हो, ये थोड़ा-थोड़ा सा रोशनी देखने को मिल रही है, ठीक है। तो उसमें कुछ रोशनी आपको गोल से ही देखने को मिलेगी। तो ये जो गोल वाली इमेज है, ये PINHOLE इमेज होती है सन की। कैसे बनती है? जो गैप होता है ना पत्तियों के बीच में, वो एक PINHOLE की तरह काम करता है। भाई कोई ट्री है उसमें बहुत ज़्यादा पत्तियाँ हैं, बहुत ज़्यादा घना होगा तो सूरज की रोशनी नीचे नहीं पड़ पाएगी, लेकिन कहीं-कहीं से छोटा-छोटा गैप मिल जाता है, उस गैप से सनलाइट पास होते हुए नीचे ज़मीन पे पड़ती है। तो अगर गैप बड़ा होगा तो सिंपल वो रोशनी होगी, लेकिन अगर वो गैप छोटा होगा तो वहाँ से जब सूरज की रोशनी पास होके ज़मीन में पड़ेगी तो वो गोल सी इमेज बनाएगा सन की। अब जो गैप होता है ना, are all kind of irregular shape. भाई पत्तियों के बीच में ज़रूरी नहीं कि गोल सही शेप बने, कैसा भी शेप बन जाए, मतलब कहीं से भी जगह मिल जाए, लेकिन जो इमेज हमको देखने को मिलती है वो गोल होती है। इसका मतलब ये सन की इमेज है। ये यहाँ पर इस इमेज में आप देख सकते हो, इसको मैं जूम करके आपको दिखाऊं तो ये गोल गोल सा जो बनना है, तो ऐसा तो है नहीं कि पत्तियों के बीच में गोल गोल सा गैप हो, कैसा भी शेप हो सकता है, लेकिन ये रोशनी गोल गोल कैसी दिख रही है? इसका मतलब ये सिंपल लाइट नहीं है जो पड़ रही है ज़मीन पे, ये सन की इमेज है जो बन रही है। तो बहुत सारे गैप बीच बीच में मिल जाते हैं छोटे छोटे, तो बहुत सारी इमेज आपको यहाँ देखने को मिलेगी सन की। इस चीज़ को आप तब सही समझोगे जब इक्लिप्स वगैरह होता है। तो इक्लिप्स के केस में देखो ये कैसे चाँद जैसा शेप नहीं बनना है, तो सूरज का जो हिस्सा छुप गया उस हिस्से की इमेज नहीं बन पाई, जितना हिस्सा सूरज का दिख रहा था उतने की इमेज बन पाई, इसीलिए देखो ये चाँद जैसा आपको देखने को मिल रहा है। तो इक्लिप्स के केस में आपको पेड़ के नीचे इस तरह से चीज़ देखने को मिलेगी। अब लोकेट करने की कोशिश करो सन की इमेज जब इक्लिप्स हो, ये मैंने आपको दिखाई दिया, तो इसमें आपको बहुत मजा आएगा। अब बूझो एक चीज़ सोच रहा है कि हमने उल्टी इमेज देखी लोगों की जो कि रोड पे हैं PINHOLE CAMERA से, जैसे मैंने आपको बताया कि PINHOLE CAMERA से कैसे दिखता है, उल्टा दिखता है, तो किसी को देखोगे तो वो उल्टा दिखेगा, सर नीचे पैर ऊपर। What about the image of sun? Sun की इमेज के बारे में क्या, क्या सन की इमेज भी हमको उल्टी दिखेगी, या सन जैसी कोई चीज़ और हो तो क्या उसकी इमेज उल्टी दिखेगी? तो ये बताओ सन कैसा होता है? सन आपका गोल होता है ना, तो गोल सी चीज़ को कितना भी घुमा दो वो वैसे ही दिखेगी आपको। अब मान लो ऐसे कोई ट्रायंगल वाली चीज़ होती, इसको अगर हम उल्टा कर दें तो ये इस तरह से बन जाएगी, लेकिन अगर गोल सी चीज़ है उसको घुमा दोगे तो वो ऐसे ही रहेगी। तो अगर गोल सी कोई चीज़ आप लोगे, उसकी इमेज जब बनेगी PINHOLE CAMERA में तो बनेगी तो वो उल्टी, लेकिन आपको समझ में नहीं आएगा क्योंकि गोल में कुछ उल्टा सीधा होता नहीं है। कभी आपने सुना कि बॉल यार उल्टी है, बॉल को थोड़ा सीधा कर दो, उसमें तो कुछ सीधा उल्टा होता ही नहीं। तो यहाँ ये पूछ रहा है कि हम नोटिस कर पाएँगे अपसाइड डाउन उनको? तो नहीं, हम नोटिस नहीं कर पाएँगे। होती ज़रूर है, उल्टी बनेगी ज़रूर इमेज, लेकिन हम इसे नोटिस नहीं कर पाएँगे, हमें पता नहीं चल पाएगा।
अब पहेली कुछ दूसरी चीज़ सोच रही है। ये बात पक्की है कि ये सारी चीज़ें जो हमको देखने को मिल रही है, जैसे आपका फॉर्मेशन ऑफ shadows हो गया, ठीक है, जो परछाई देखने को मिल रही है, या पिन होल इमेज जो हमको देखने को मिल रही है, ये तभी मुमकिन हो सकता है जब जो लाइट है वो स्ट्रेट पाथ में मूव करे, यानी बिल्कुल सीधा चले, तभी ऐसा हो सकता है। अब ये ऐसा क्यों सोच रही है? अब ये बताओ, जैसे हमने शैडो वाला एग्जाम्पल ले लेते हैं, किसी चीज़ की परछाई बननी है तो क्यों बनती है? मैंने बता दिया कि लाइट उस ऑब्जेक्ट के पार नहीं कर पाती तो उस ऑब्जेक्ट के पीछे अंधेरा होता। अगर लाइट सीधे ना जाके दाएं बाएं जाती तो उस ऑब्जेक्ट पे क्यों टकराती? वो साइड से निकल के और पीछे पड़ जाती। भाई अगर आप गाड़ी लेके जा रहे हो और सामने कोई आ रहा है तो क्या करोगे? उसको ठोकते हुए उड़ाते हुए चले जाओगे? भाई दाएं बाएं से निकल जाओगे। तो लाइट भी ऐसा करना चाहिए था कि दाएं बाएं से निकल जाती, लेकिन लाइट सीधे ही चलेगी चाहे कोई सामने क्यों ना आ जाए, और इसी सीधे चलने की वजह से शैडो बननी है। दूसरा इमेज वाला देख सकते हो, जो pinhole camera हमने बनाया था उसमें क्या हो रहा था, बड़े वाले बॉक्स में एक छोटा सा होल बनाया हमने। अगर लाइट स्ट्रेट ना चलती तो उस छोटे से होल में घुसने की जरूरत क्या थी, वो दाएं बाएं से निकल जाती, इतनी बड़ी जगह थी। लेकिन जो लाइट बिल्कुल सीधे आ रही है इस तरह से कि वो अगर चलती जाए तो उस होल के अंदर चली जाए, वो दाएं बाएं नहीं मुड़ रही है, चाहे जितनी छोटी जगह आपने दे दी वो लाइट उसके अंदर से घुस जाएगी, क्योंकि लाइट इधर उधर घूमेगी नहीं, वो सीधा ही चलेगी। ठीक है, तो पहेली ने ये सोच के ये बात समझ में आई। तो ये बात बिल्कुल सही है कि जो लाइट है वो स्ट्रेट पाथ में चलती है, बिल्कुल सीधा चलती है। अब चलिए एक्टिविटी 6 करते हैं। इसके लिए इसके लिए हमको एक पीस ऑफ पाइप या एक लंबा रबर का जो ट्यूब होता है, घरों में जो रबर वाला जो पाइप होता है ना, वो यूज़ कर सकते हो, या कोई सा भी आप पाइप यूज़ कर सकते हो। एक कैंडल जलाओ और उसे टेबल पे फिक्स कर दो अपने रूम के एक साइड में। अब दूसरे साइड खड़े होके रूम के उस कैंडल को उस पाइप के थ्रू देखने की कोशिश करो। तो ये ए वाली फिगर में देखो, इस तरह से आपने कैंडल जला दी और ये आपने इस तरह से बिल्कुल स्ट्रेट सा पाइप लिया और इस पाइप के थ्रू इस कैंडल को देखने की कोशिश करो। तो ए वाली फिगर में इस कैंडल विजिबल, क्या कैंडल आपको दिखेगी? बिल्कुल दिखेगी। क्यों दिखेगी? क्योंकि लाइट देखो यहाँ कैंडल से निकलेगी और लाइट सीधे चलती है और पाइप भी हमारा सीधा है, तो बढ़िया सीधे जाते हुए इसकी आंख में जाएगी और लाइट हमारी आंखों में पड़ेगी तो वो चीज़ हमको दिखेगी, तो कैंडल यहाँ दिख जाएगी। अब पाइप को थोड़ा सा बेंड कर दो और कैंडल को देखने की कोशिश करो, जैसे बी वाले में किया है। ठीक है, रबर का पाइप आप लोगे तो मुड़ जाएगा। ठीक है, ये इस तरह से थोड़ा सा घुमा दो। अब क्या कैंडल आपको देखने को मिलेगी? तो कैंडल से लाइट निकलेगी तो ऐसे जाएगी, लेकिन लाइट सीधे जाती है तो सीधे जाकर यहाँ कहीं टकरा जाएगी। अगर ये घूम के जा सकती तो ऐसे जाती, इस पाइप के अंदर से घूमते हुए इसकी आंखें पहुंच जाती और आंखें पहुंच जाती तो उसको दिखता, लेकिन लाइट घूम के तो जाती नहीं, सीधे जाती है तो बस यहाँ तक जाएगी वो। और जब लाइट यहीं तक पहुंची, उसकी आंख तक पहुंची नहीं, तो कैंडल दिखेगी ही नहीं। ये सिंपल सा एक्सपेरिमेंट है, इसलिए मैंने इसकी वीडियो नहीं बनाई, आप खुद कर सकते हो। घरों में जो रबर का पाइप होता है ना, उससे देखने की कोशिश करो, पहले एकदम सीधा करके देखना और फिर थोड़ा सा घुमा कर देखने की कोशिश करना। तो देखो जब घुमा दोगे उसको तब आपको नहीं दिखेगी, तो यहाँ कैंडल विजिबल नहीं होगी। अब पाइप को थोड़ा सा अपने लेफ्ट राइट टर्न करो, यानी हो सकता है कि सही से एडजस्ट ना हो, दाएं बाएं करके देखने की कोशिश करो। Can you see the candle now? क्या अब कैंडल आपको दिखेगी? तो नहीं, अब भी नहीं दिखेगी भाई, किसी भी तरीके से नहीं दिखेगी। अगर पाइप सीधा नहीं होगा तो आपको जो कैंडल है वो नहीं दिखेगी।
इससे आप क्या नतीजा निकालते हो? तो इससे तो ये बात समझ में आती है कि जो लाइट है वो ट्रेवल करती है स्ट्रेट लाइन में, इजंट it? क्या ऐसा नहीं है? बिल्कुल ऐसा ही है। इसीलिए जो OPAQUE ऑब्जेक्ट है वो लाइट को ऑब्स्ट्रक्ट करते हैं, एक रुकावट पैदा करते हैं और शैडो फॉर्म करते हैं। ये चीज़ मैंने आपको बता दिया कि कोई OPAQUE ऑब्जेक्ट सामने आ जाएगा तो लाइट को रोक देगा, एक तरह से आगे नहीं जाने देगा, और लाइट कहेगी हम तो सीधा ही जाएँगे। अगर वो घूम सकती, कर्व बना सकती, तो कहती ठीक है सामने खड़े रहो, हम दाएँ से बाएँ से निकल जाएँगे, हमको क्या करना है। लेकिन वो सीधा ही जाएगी और OPAQUE ऑब्जेक्ट की वजह से आगे नहीं जा पाएगी वो, इसीलिए शैडो बनती है, पीछे अंधेरा रह जाएगा, शैडो बन जाएगी। ठीक है, तो ये पूरी कहानी हो गई इमेज फॉर्मेशन की, लाइट कैसे चलती है, pinhole camera. 11.4 mirrors and reflections. Mirrors क्या होते हैं आप जानते हो, शीशा। Reflections का मतलब क्या है? कुछ चीजें जैसे आपका लाइट हो गया, साउंड हो गया, हीट हो गया, इनका किसी सरफेस से टकरा के वापस आना, इसको रिफ्लेक्शन कहते हैं। जैसे आप लाइट पे भी ध्यान दो तो लाइट किसी सरफेस पे पड़ी, टकरा के वो वापस आ गई, तो इसको हम क्या कहेंगे? रिफ्लेक्शन कहेंगे। हम सभी मिरर यूज करते हैं अपने घरों में। अब मिरर के अंदर देखो और अपने चेहरे को देखो मिरर के अंदर, यानी बिल्कुल मिरर के सामने खड़े हो जाओगे तो क्या दिखेगा? आप दिखाई पड़ोगे। तो अपने फेस को देखो, अपने चेहरे को देखो, तो मिरर के अंदर देखोगे तो ऐसा लगेगा कि मिरर के पीछे मेरे ही जैसा कोई खड़ा है या मैं ही खड़ा हूँ, इस जैसा आपको लगेगा। तो जो चीज़ आपको मिरर के अंदर दिखाई पड़ रही है उसको हम रिफ्लेक्शन कहेंगे of your face in the mirror. तो जितना हिस्सा भी आपके बॉडी का दिख रहा है, जैसे सिर्फ चेहरा दिख रहा है, तो वो जो चीज़ आपको मिरर के अंदर दिखेगी उसको हम क्या कहेंगे? रिफ्लेक्शन कहेंगे। किसका रिफ्लेक्शन? ऑफ योर फेस, आपके चेहरे का रिफ्लेक्शन। तो ये कैसे होता है थोड़ा सा इसको हम समझते हैं। तो कहानी कुछ इस तरह से होती है कि जैसे मान लो आप खड़े हो, ये आपके सिर्फ चेहरे की मैं बात कर लेता हूँ, ठीक है, ये मिरर है। अब जैसे कि मैं स्टार्टिंग में आपको बता चुका हूँ कि कोई चीज़ हम कैसे देख पाते हैं, तो लाइट किसी ऑब्जेक्ट पे पड़ती है, फिर उस ऑब्जेक्ट पे पड़ने के बाद टकरा के हमारी आँखों में आती है, तब हम उस ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं। यहाँ पर क्या होगा, जैसे लाइट आपके चेहरे पे पड़ी और पड़ने के बाद ये मिरर से टकराएगी, तो मिरर क्या करता है, लाइट को रिफ्लेक्ट कर देता है, वापस भेज देता है। तो जो लाइट आपके फेस पे पड़ने के बाद मिरर से टकराई वो वापस आपकी आँखों में पहुँच जाएगी और इस तरह से आप अपने ही आप को देख पाते हो, क्योंकि लाइट आप ही के चेहरे पे पड़ी थी, वो मिरर पे गई। अगर मिरर ना होता तो सामने निकल जाती, लेकिन मिरर ने उस लाइट को वापस भेज दिया। इस तरह से आप अपने आप को देख पाते हो। हम और भी रिफ्लेक्शन दूसरे ऑब्जेक्ट का भी देखते हैं जो मिरर के सामने होते हैं। भाई मिरर के सामने सिर्फ आप ही थोड़ी ना खड़े हो, पीछे भी बहुत सारी चीज़ें आपके होंगी। तो जब मिरर में देखोगे तो आपके चेहरे के साथ साथ और भी चीज़ें जो मिरर के सामने होंगी, जो भी और ऑब्जेक्ट हैं, उनका भी रिफ्लेक्शन आपको दिखेगा। कभी-कभी हमको ट्री, बिल्डिंग या और भी जो ऑब्जेक्ट है उसका रिफ्लेक्शन देखने को मिलता है in the water of a pond और लेक। तो पॉन्ड में या लेक में अगर झांकोगे तो अक्सर वहाँ पर ट्री का, बिल्डिंग का या और भी जो ऑब्जेक्ट है उनका रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा। जैसे मान लो तालाब के किनारे कोई पेड़ है, उसकी डालें उस पानी के ऊपर हैं, तो जब उस पानी में देखोगे तो वो जो पेड़ की डाल है उसका रिफ्लेक्शन आपको उस पानी में दिखेगा।
एक्टिविटी 7 करते हैं। इस एक्टिविटी को आपको रात में या किसी डार्क रूम में करना है। अपने एक दोस्त से कहना है कि वो एक मिरर को होल्ड करे अपने हाथ में, रूम के किसी कॉर्नर में खड़ा हो जाए, वहाँ पर मिरर पकड़ के। दूसरे तरफ आपको खड़े हो जाना है टॉर्च लेके अपने हाथ में। Cover the glass of the torch with your finger and switch it on. तो टॉर्च का जो ग्लास है यानी फ्रंट वाला जो हिस्सा है उसको अपनी फिंगर से कवर करना है और लाइट को ऑन कर देना है। अपनी फिंगर को एडजस्ट करो इस तरह से कि छोटा सा गैप उसमें रह जाए, ताकि जो है वो एक बीम ऑफ लाइट यानी पतली से थोड़ी सी लाइट उस गैप से निकल कर बाहर आने लगे। तो मान लो ये टॉर्च है, वैसे ये एसी की रिमोट है लेकिन मान लो टॉर्च है, तो इसके फ्रंट वाला जो कवर है वहाँ पर ऐसे फिंगर्स आपको रखनी है, थोड़ा सा इसके बीच में आपको गैप करना है, ठीक है, बिल्कुल ऐसे मिला नहीं देना है, थोड़ा सा गैप रहे ताकि वहाँ से लाइट बाहर निकलती रहे। ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा लाइट हमको नहीं चाहिए। जैसे मान लो अगर बड़ी टॉर्च आपने ले ली, उसकी लाइट चारों तरफ फैलेगी तो वो हम नहीं चाहते, थोड़ी सी लाइट एक जगह फोकस करे। अगर आप छोटी टॉर्च ले रहे हो तो फिर इस तरह से कवर करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि आप यहाँ नीचे फिगर में भी देख सकते हो, ये बंदा जो टॉर्च लिया है ये आगे इसने कवर नहीं किया है क्योंकि इसकी टॉर्च छोटी सी है और ये पूरा फोकस कर रही है सामने, क्योंकि अगर लाइट फैलेगी तो जो चीज़ हम जानना चाह रहे हैं वो नहीं हो पाएगी। अब डायरेक्ट करना है जो बीम है टॉर्च लाइट की on to the mirror that your friend is holding. तो यहाँ पर अपने एक फ्रेंड को आपने मिरर पकड़ा के इधर खड़ा कर दिया और आप इधर खड़े हो गए टॉर्च लेके। अब टॉर्च को इस मिरर पे आपको मारना है। Do you see a patch of light on the other side? क्या दूसरे साइड यानी मिरर के अंदर आपको लाइट का पैच दिख रहा है, कोई निशान दिख रहा है, लाइट जैसा बनता हुआ दिख रहा है? तो बिल्कुल आपको दिखाई पड़ेगा। या आप खुद कर सकते हो, टॉर्च नहीं भी है तो मोबाइल का फ्लैश ऑन करके शीशे के सामने खड़े हो जाओ, तो मिरर के अंदर आपको फ्लैश दिखेगा कि नहीं? मिरर के अंदर आप भी दिखाई दोगे, आपका जो मोबाइल है वो भी दिखेगा और मोबाइल में जो फ्लैश आपने ऑन किया वो भी दिखेगा। सिंपल सी चीज़ है। तो यही चीज़ यहाँ पर हो रही है, बस ये थोड़ा सा पुराने ज़माने वाला सेटअप है टॉर्च वगैरह लेके। तो टॉर्च को बिल्कुल मिरर पे यहाँ सामने मारना है, तो इस बंदे को यहाँ पर रोशनी दिखाई पड़ेगी मिरर के अंदर। अब आपको क्या करना है, टॉर्च के डायरेक्शन को एडजस्ट करना है इस तरह से कि जो पैच ऑफ लाइट है falls on another friend standing in the room. थोड़ा सा टॉर्च को एडजस्ट करोगे, लेफ्ट राइट करोगे इस तरह से कि एक और दोस्त जो उसी कमरे में खड़ा है उसके ऊपर लाइट पड़नी चाहिए। तो ये देखो थोड़ा सा एडजस्टमेंट करने के बाद लाइट ऐसे पड़ेगी और टकराने के बाद ये इस बंदे पे पड़ने लगी। तो ये एक्टिविटी क्या सजेस्ट करती, क्या बताती है कि जो मिरर है वो चेंज करता है डायरेक्शन ऑफ लाइट को, दैट फॉल्स ऑन इट. यानी मिरर का काम क्या है कि लाइट के डायरेक्शन को चेंज कर देती है जब लाइट उस पर पड़ती है, यानी मिरर पर लाइट पड़ेगी तो उसके डायरेक्शन को बदल देगी। अगर डायरेक्शन ना बदलती तो इस बंदे पे लाइट कैसे पड़ती, क्योंकि लाइट तो हम सीधा मार रहे थे। अगर transparent ऑब्जेक्ट होता तो पार करके सीधा निकल जाती, क्योंकि अभी तक तो हम यही पढ़ते आ रहे हैं ना कि लाइट स्ट्रेट पाथ में चलती है। अगर मान लो यहाँ OPAQUE ऑब्जेक्ट होता तो लाइट बस यहाँ पड़ती, आगे ना जा पाती। लेकिन इस बंदे पे लाइट पड़ रही है, इसका मतलब लाइट जो मिरर पे टकरा रही है मिरर पे पड़ने के बाद ये अपने डायरेक्शन को चेंज कर रही है, वो इधर चली जा रही है, तभी इसके ऊपर यानी इसके देख रहे हो शर्ट पे रोशनी बन रही है। तो यहाँ से ही पता चला कि लाइट जब मिरर पर पड़ती है तो अपने डायरेक्शन को चेंज कर लेती है, और इसी डायरेक्शन के चेंज करने को हम रिफ्लेक्शन कहते हैं, या हम कह सकते हैं लाइट वापस आ रही है। तो यहाँ की एक्टिविटी है जो ये दिखाएगी कि जो लाइट है वो ट्रेवल करती है स्ट्रेट लाइन में and getting reflected from mirror, कि लाइट स्ट्रेट लाइन में जा रही है, सीधा जा रही है, एक तो ये पता चलेगा। दूसरा, मिरर से वो रिफ्लेक्ट होती है, यानी अपने डायरेक्शन को बदलती है, वो वापस आती है। एक्टिविटी 8, आपको एक बड़ा सा थर्माकोल लेना है, उसके एक साइड पे एक कॉम को यानी कंघे को फिक्स कर लेना है, दूसरे साइड आपको एक मिरर फिक्स कर देना है, डार्क कलर की शीट ऑफ पेपर आपको ले लेना है और उसको मिरर और कॉम के बीच में रख देना है और इसको सनलाइट में रख देना है, या फिर आप टॉर्च का यूज़ कर सकते हो। टॉर्च से लाइट की जो बीम है वो इस तरह से मारो कि लाइट कॉम के थ्रू होते हुए जाए, कम, कंघे के थ्रू पास होते हुए जाए। आपको क्या ऑब्जर्व होगा? क्या आपको ऐसा ही पैटर्न दिखेगा जैसे कि नीचे दिखाया हुआ है? तो इस तरह से कुछ करना है। ये येलो कलर से जो आप देख रहे हो पूरा, ये थर्माकोल शीट है और एक साइड पे कंघे को फिक्स कर दिया गया है और मिरर को थोड़ा सा तिरछा करके दूसरे साइड फिक्स कर दिया गया है। फिर यहाँ से टॉर्च मार रहे हैं तो टॉर्च क्या करेगी, देखो लाइट इधर से होते हुए बीच में से जो जगह है कंघे के वहाँ से पास होते हुए जाएगी। तो जहाँ जहाँ से पास हो रही है, देखो ये येलो येलो बीच में बनना है, और जहाँ इसका ये आ जा रहा है नोक वाला हिस्सा या टीथ इसको हम कहते हैं, वहाँ से लाइट पास नहीं हो पा रही है, इसीलिए वो अंधेरे वाली लाइन बननी है। तो जहाँ से जगह मिलेगी पास होते हुए मिरर पे जाएगी, मिरर से टकराने के बाद ये ऐसे घूम के जाएगी, वापस जा रही है, अपने डायरेक्शन को बदल ली है, इसीलिए इस तरह से चीज़ आपको देखने को मिलेगी। ये चीज़ मैंने भी की है तो उसकी मैं इमेज दिखा देता हूँ। इस तरह से आप कर सकते हो। यहाँ देखो मैंने मोबाइल के फ्लैश का यूज़ किया है और ये कॉम्ब है, इधर आपके ये मिरर है। अब क्योंकि अलमारी का मिरर था तो अलमारी को इधर उधर घुमा नहीं सकते थे, इसीलिए मैंने कॉम्ब को थोड़ा सा तिरछा कर दिया। तो इस तरह से आप भी कर सकते हो, चाहे आप मिरर को तिरछा कर लो चाहे कॉम्ब को तिरछा कर लो, बात वही पड़ेगी। तो मिरर को तो मैं एडजस्ट नहीं कर सकता था, अलमारी में फिक्स था, तो मैंने कॉम्ब को ही थोड़ा सा तिरछा कर दिया। तो यहाँ देखो क्या हो रहा है, मोबाइल के फ्लैश से लाइट निकली और इस कंघे के बीच में से जो जगह थी वहाँ से पास होते हुए गई और यहाँ से जाने के बाद इस मिरर से टकरा के ये वापस आ गई। ऐसे किसी एक बीम को अगर मैं अच्छे से आपको दिखाऊं तो जैसे देखो ये लाइट ऐसे जा रही है, ये पतली सी लाइट की बीम है, ये मिरर से टकरा रही है और टकराने के बाद ये ऐसे चली जा रही है। तो ये जो ऐसे बॉक्स बॉक्स जैसे बनना है या क्रॉस क्रॉस जैसे बनना है, ये इसलिए बनना है क्योंकि सामने मिरर है। अगर मिरर नहीं होगा तो सिंपल ऐसे ही लाइट पड़ेगी। मिरर की वजह से जो लाइट जा रही है वो टकरा के दूसरी तरफ चली जा रही है, तो ऐसे सारी लाइट कर रही हैं, इसलिए आपको ऐसा लग रहा है कि लाइट की जो बीम है वो एक दूसरे को कट कर रही है। एक दूसरा एक्सपेरिमेंट है वो भी मैं आपको करके दिखा देता हूँ, जिससे आपको ये बात और अच्छे से समझ में आएगी।
तो ये मेरे पास लेज़र है, आप यहाँ सामने देख सकते हो। अभी मैं इस पर जब पाउडर डालूंगा तो आपको लाइट रेज दिखेगी, ये आप देख सकते हो, ये आपको लाइट दिख रही है ना।
तो वीडियो में आपको इसी तरह से कुछ दिख रहा है। मेरा कैमरा इतना अच्छा नहीं है, इसीलिए अंधेरे में ज़्यादा क्लियर इमेज नहीं आई, लेकिन जो चीज़ मुझे दिखाना था वो आपको दिख रही होगी कि यहाँ पर देखो मेरी लेज़र टॉर्च है और यहाँ से लेज़र की लाइट जा रही है। तो ये लाइट ऐसे जाते हुए सामने मिरर है, वहाँ टकराएगी, टकरा के ये वापस ऐसे इधर आ रही है, ठीक है, इस तरफ। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, लाइट का रिफ्लेक्शन हो रहा है, यानी लाइट मिरर पे टकरा के वापस आ रही है, अपने डायरेक्शन को चेंज कर रही है। तो ये जो एक्टिविटी है वो एक आइडिया देगी हमको of the manner in which light travels and get reflected from the mirror, कि लाइट किस तरह से ट्रेवल करती है, कैसे ट्रेवल करती है स्ट्रेट लाइन में, और किस तरह से वो रिफ्लेक्ट करती है, कैसे वो अपने डायरेक्शन को चेंज करती है। इस एक्टिविटी से आपको ये पता चला। तो यहाँ आकर ये टॉपिक कंप्लीट हो गया और इसी के साथ ये चैप्टर भी कंप्लीट हो गया। टेबल और एक्सरसाइज के सोल्यूशन देखने हैं तो मेरी वेबसाइट है W W dot E study वाला डॉट कॉम, वहाँ विजिट करके देख सकते हो। मेरा व्हाट्सएप चैनल है, उसे भी आप फॉलो कर लो ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। प्राइवेसी आपकी मेंटेन रहेगी, यानी आपका नाम और फोन नंबर किसी को भी विजिबल नहीं होगा।
तो अगर आपको class 6 की और वीडियोस देखनी है तो इस तरह से आपकी वीडियो चल रही होगी। पहले आप वीडियो को लाइक कर लो, इधर लाइक का बटन होगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो यहाँ देख सकते हो नीचे मोर लिखा होगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आप यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करोगे तो आप देख सकते हो सारी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी। Class 6 science, class 6 maths, maths की चैप्टर वाइज भी प्लेलिस्ट है जो कि नीचे आपको मिल जाएगी। तो जो भी वीडियो आपको देखनी है उसके सामने जो लिंक दिया हुआ उस पर आप क्लिक करोगे तो वहाँ से वो ओपन कर लोगे। जैसे class 6 science देखनी है ना, तो यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो class 6 science की वीडियो आपको सारी यहाँ पर मिल जाएगी। Okay, thank you.